दाढ़ी कैसे ढंग से करके आना। सारा फ़ोटो फ़ोटो ढंग से नहीं लेता, दाढ़ी ढंग से।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आज हम रक्षा और अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी से संबंधित जो आपके Current Affairs में पार्ट रहा है पिछले छः सात महीनों में, जहां से प्रश्न बनने की आपके सबसे ज़्यादा संभावनाएं हैं, उन प्रश्नों का हम डिस्कशन करेंगे। जो आपके आर एस प्री का जो पेपर है एक तारीख को, यहाँ से सीधे सीधे आपको तीन से चार प्रश्न देखने को मिलेंगे। पचास प्रश्न हैं, उसमें से आपको तीन से चार प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। तो आइए इसको हम शुरू करते हैं। आपके पहला प्रश्न देखिए कि भारत की सतह से वायु में मार करने वाली आपके मिसाइल है, यानी आपके सरफेस टू एयर मिसाइल कौन सी है, जिनके आपके नाम दे रखे हैं, इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो आपके सरफेस टू एयर मिसाइल है। तो इसमें देखिए, क्या अग्नि है, नाग है, त्रिशूल है या पृथ्वी है। तो इसका कौन सा ऑप्शन होगा जो आपके क्या है, सरफेस टू एयर है। और एक होती है आपके सरफेस टू सरफेस। तो आपके इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा, तो आप कहेंगे सी ऑप्शन होगा। क्या होगा? सी ऑप्शन होगा। तो आपके सरफेस टू इंटीग्रेटेड, इंटीग्रेटेड आपके टारगेट जो मिसाइल थी वो आपके पांच थी, उसमें आपके सरफेस टू एयर है वो आपके दो थी। एक का नाम आपके त्रिशूल था और दूसरी कौन सी है, तो आप कहेंगे आकाश। दूसरी आपके आकाश है, यानी त्रिशूल और आकाश क्या है आपके सरफेस टू एयर है। और दूसरा आपके सरफेस टू सरफेस कौन सा है, तो आप कहेंगे एक है पृथ्वी और दूसरा आपके कौन सा है, तो आप कहेंगे अग्नि है। एक पृथ्वी है और दूसरा आपके अग्नि है। और नाग क्या है, तो आप कहेंगे एंटीटेक आपके, ये आपका एंटीटेक है नाग। तो इसका आंसर आपके क्या हो गया, आप कहेंगे सी हो गया। अब इसके बारे में देखो व्याख्या देखिए, इंटीग्रेटेड गाइडेड आपका जो मिसाइल प्रोग्राम है, integrated guided missile development programme है जो आपके नाइनटीन एटी थ्री के अंतर्गत इंदिरा गांधी जी ने शुरू किया था और इसका नेतृत्व आपके doctor APJ Abdul Kalam sir ने किया। किसने? आप कहेंगे doctor APJ Abdul Kalam sir ने किया था। और इसको जनवरी दो हज़ार आठ के अंतर्गत औपचारिक रूप से इसका सफल समापन कर दिया गया। याद रखना, जनवरी दो हज़ार आठ के अंतर्गत इसका क्या है आपके सफल समापन कर दिया गया। इसका उद्देश्य क्या था कि भारत के अंतर्गत आपके जो मिसाइल प्रौद्योगिकी है उसमें आपके आत्मनिर्भरता को लाना था और हम इसके अंतर्गत आपके क्या हो गए, आत्मनिर्भर हो गए। तो याद रखना कि आपके मिसाइल प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में आपके क्या है, आत्मनिर्भरता को हासिल करना इसका टारगेट था, उद्देश्य था।
और अनुसंधान और विकास की जो ज़िम्मेदारी डीआरडीओ को दी गई थी, क्योंकि मिसाइलों को बनाने का काम कौन करता है आपके, तो आप कहेंगे डीआरडीओ करता है। इसके तहत आपके स्वदेशी रूप से पाँच मिसाइल प्रणालियों का डेवलपमेंट किया गया। वो मिसाइल प्रणालियाँ कौन सी है, इसको देखिए। तो सबसे पहला आपका कौन सा है, अग्नि है। आपका कौन सा पृथ्वी है, पृथ्वी आपके सरफेस टू सरफेस है, याद रखना आपके पृथ्वी सरफेस आपको मिलान वाला प्रश्न भी पूछा जा सकता है यहाँ से। फिर आपका दूसरा अग्नि आता है, जो भी आपके सरफेस टू सरफेस है। त्रिशूल, देखो त्रिशूल ऐसे याद रख लो ना कि भाई जमीन पे खड़े होके ऊपर की ओर फेंकते हैं तो आकाश में जाता है, यानी सतह से ये हवा में है और आकाश आपके हवा में है, तो आप कहेंगे सतह से हवा के अंतर्गत है। और आपका नाग क्या है, तो आप कहेंगे टैंक रोधी आपके निर्देशित मिसाइल है। यदि इसको आपके नाग को आपके क्या कर दिया जाता है, हेलीकॉप्टर से यदि दागा जाता है तो इसका नाम हेलिना हो जाता है। क्या हो जाता है, आप कहेंगे इसका नाम आपके हेलिना हो जाता है, याद रखिएगा इसको। हेलिना क्या होता है कि जो नाग है इसका आपके क्या वर्जन कौन सा, हेलीकॉप्टर वर्जन है, हेलीकॉप्टर वर्जन आपका हेलीकॉप्टर वर्जन क्या नाग का कहलाता है, तो आप कहेंगे हेलिना कहलाता है। क्या कहलाता है भाई, आप कहेंगे हेलिना कहलाता है। तो इसको आपको याद रखना है। इस प्रश्न को देखिए, भारत की पहली, आपके भारत की पहली स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल का क्या नाम है, यानी आपके पहली एंटी रेडिएशन मिसाइल क्या है, त्रिनेत्र है क्या, सक्षम है क्या, रुद्रम है क्या, या तांडव है, इसके बारे में आपको बताना है। कौन सी आपके मिसाइल है तो इसके बारे में बताना है, कौन सी रुद्रम है, सक्षम है, त्रिनेत्र है या तांडव है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा आपके रुद्रम मिसाइल है। 2020 के अंतर्गत इसको लॉन्च किया गया था। कब, 2020 के अंतर्गत आपका लॉन्च किया गया था। तो इसकी व्याख्या देखिए कि ये डीआरडीओ के द्वारा विकसित है। किसके द्वारा विकसित है, तो आप कहेंगे डीआरडीओ के द्वारा भारत की पहली स्वदेशी, याद रखना इसको। आपसे सीधा यह भी पूछा जा सकता है कि रुद्रम क्या है, तो आपको याद रखना कि यह भारत की पहली स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल का नाम है, क्या है, रुद्रम नाम है। इसको आपके 9 अक्टूबर 2020 को लॉन्च किया गया। क्या है, लॉन्च किया गया था। ये आपके नई पीढ़ी की हवा से आपके सतह पर मार करने वाली मिसाइल है, इसको भी याद रखना है। ये आपके क्या है, हवा से आपके सतह पे यानी एयर टू सरफेस मिसाइल है, जिसकी मारक क्षमता आपके 200 किलोमीटर है। तो आपके रुद्रम के बारे में क्या याद रखेंगे, ये भारत की पहली स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल है। ये आपके एयर टू सरफेस मिसाइल है, जो कि आपके कितनी, तो आप कहेंगे 200 किलोमीटर तक आपके ये मारक क्षमता रखती है। तो रुद्रम का नाम आपको याद रखना है। रुद्रम क्या है, एंटी आपके एंटी रेडिएशन मिसाइल है, स्वदेशी रूप से विकसित। इसको देखिए आपका तीसरा क्वेश्चन क्या है कि भारत की एंटी यानी भारत का टैंक प्रतिरोधी मिसाइल का क्या नाम है, भारत का आपके टैंक प्रतिरोधी जो मिसाइल है उसका क्या नाम है, क्या वज्र नाम है, क्या अग्नि है, क्या आकाश है क्या, या नाग है। अभी हम देखे थे पिछले क्वेश्चन के अंतर्गत कि आपका जो नाग है वो क्या है, आपके एंटी प्रतिरोधी आपके यानी टा आपका जो टैंक है ये टैंक प्रतिरोधी मिसाइल है। कौन सा है, टैंक प्रतिरोधी मिसाइल का नाम आपके क्या है, तो आप कहेंगे नाग है। नाग है, क्या नाग है? इसका इसका आपका जो हेलीकॉप्टर वर्जन है उसका नाम हेलिना है। हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर वर्जन का नाम क्या है? तो आप कहेंगे हेलिना है। क्या नाम है भाई? हेलिना। तो इसको भी आपको याद रखना है। हेलिना क्या है आपके? ए, आपके हेलिना को याद रखना है, यानी टैंक प्रतिरोधी आपके मिसाइल के तौर पे आपके नाग को गिना जाता है। आपके क्या है, अग्नि कौन सी है? तो आप कहेंगे अग्नि आपके सरफेस टू सरफेस है। और आकाश कौन सी है? तो आप कहेंगे सरफेस टू एयर मिसाइल है, जो कि आपके इंटीग्रेटेड गाइडेड डेवलपमेंट प्रोग्राम था, उसके तहत आपके विकसित की गई थी। 1983 के अंतर्गत इसको, इस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था और जनवरी 2008 के अंतर्गत इस प्रोग्राम को आपके सफल समापन किया गया है। तो याद रखना आपका टैंक प्रतिरोधी मिसाइल नाग है और इसका जो हेलीकॉप्टर वर्जन है हेलिना है, इस दोनों को आपको याद रखना है। यहां से हेलिना वाला प्रश्न पूछे जाने की संभावनाएं हैं। देखो आपके integrated guided missile development programme 1983 में एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा शुरू, 2008 के अंतर्गत इसका औपचारिक समापन हो गया है। उद्देश्य क्या था कि आपके मिसाइल प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हमें आत्मनिर्भरता को हासिल करना था और इसका जो अनुसंधान और डेवलपमेंट किसने किया तो आप कहेंगे डीआरडीओ के द्वारा किया गया। किसके द्वारा? आपके डीआरडीओ के द्वारा किया गया। और स्वदेशी रूप से आपके इसके तहत पांच मिसाइलों का डेवलपमेंट किया गया। पहली कौन सी है तो आप कहेंगे पृथ्वी है। पहली पृथ्वी आपके क्या है, सरफेस टू सरफेस है। अग्नि कौन सी है तो आप कहेंगे सरफेस टू सरफेस है। और त्रिशूल आपके क्या है, सरफेस टू एयर है। आकाश आपके कौन सी है, सरफेस टू एयर। और नाग आपके टैंक रोधी निर्देशित मिसाइल है। इनको याद रखना, आपके पांचों को पांचों याद रखना, क्योंकि इससे आपके क्या है मिलान वाले पूछे जा सकते हैं। सरफेस टू एयर, एयर टू आपके सरफेस, ऐसे पूछे जा सकते हैं टैंक रोधी निर्देशित मिसाइल। तो आपको इनके नाम आपको याद होने चाहिए। क्या है आपके नाम को याद करना है। फिर क्या है आपका, रक्षा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया सार्थक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? आपके भारत सरकार के द्वारा आपके क्या है, रक्षा मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा आपका जो प्रारंभ किया गया सार्थक है ये किससे संबंधित है, इसके बारे में आपको याद होना चाहिए। तो सार्थक क्या है आपके, स्मार्ट बम है क्या, या आपके रॉकेट प्रक्षेपक है, या आपके हल्के आपके लड़ाकू विमान है, या अपतटीय गश्ती जहाज है, यानी आपके ऑफशोर पेट्रोल वेसल है क्या, या आपके क्या लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, या रॉकेट लॉन्चर है, या स्मार्ट बम है। तो आपके किसको याद रखना है, ये सार्थक क्या है तो आप कहेंगे ये अपतटीय आपके गश्ती जहाज है, यानी गश्ती जहाज है, यानी ऑफशोर आपके, इसको आपके ओपीवी बोला जाता है, यानी ऑफशोर पेट्रोल आपके वेसल्स बोला जाता है। तो इसको याद रखना आपके सार्थक क्या है। तो इसके बारे में जानकारी देखिए कि 13 अगस्त 2020 को भारतीय तटरक्षक बल के लिए, किसके लिए, भारतीय तटरक्षक बल के लिए एक अपतटीय गश्ती पोत को आपके लॉन्च किया गया था, जिसका नाम क्या है, आप कहेंगे सार्थक है। क्या है, सार्थक है। इसको आपके गोवा शिपयार्ड लिमिटेड उसके द्वारा विकसित किया गया। किसके द्वारा, आप कहेंगे गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा आपके मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत आपके विकसित किया गया। तो सार्थक क्या है, तो याद रखना आपके सार्थक को कि सार्थक आपके ओपीवी है। क्या है, ऑफशोर पेट्रोल वेसल है। आपके सार्थक क्या है, आप कहेंगे ऑफशोर पेट्रोल वेसल है, इसको याद रखिएगा।
फिर आपके क्या है कि निम्नलिखित में से भारतीय प्रेक्षापत्रों में आप कहेंगे पूर्ण स्वदेशी कार्यक्रम का आपके निर्माता कौन था? जो आपके जो मिसाइल प्रौद्योगिकी है इसके अंतर्गत आपके जो निर्माता कौन थे इसके बारे में इस प्रोग्राम के आपके मिसाइल प्रौद्योगिकी के आपके निर्माता कौन थे प्रोग्राम के? क्या डॉक्टर राजा रमन्ना थे, डॉक्टर यू एस राव थे, प्रोफेसर एम जी के मनन थे या डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम थे? तो आप कहेंगे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम इसके क्या थे, इस कार्यक्रम के आपके निर्माता थे। इस कार्यक्रम की शुरुआत आप कहेंगे नाइनटी आपके 1983 के अंतर्गत इसको शुरू किया गया था। 2008 के अंतर्गत इसका क्या है, समापन हुआ। 2008 में आपके क्या हुआ, आप कहेंगे सफल समापन हो गया। कब सफल समापन हो गया, इसको याद रखना। और इस प्रोग्राम के तहत आप कहेंगे पांच स्वदेशी रूप से मिसाइलें विकसित की गई, यानी स्वदेशी तकनीक से मिसाइलों का निर्माण किया गया। और उन मिसाइलों का नाम एक आपका पृथ्वी है, सरफेस टू सरफेस है, दूसरा अग्नि है, कौन सा है आप कहेंगे अग्नि, ये भी आपके सरफेस टू सरफेस है। तीसरा कौन सा है तो आप कहेंगे आपके त्रिशूल है, त्रिशूल भी आपके सरफेस टू एयर है, कौन सा है सरफेस टू एयर। चौथा आपका आकाश है, आकाश कौन सा है तो आप कहेंगे आकाश भी सरफेस टू एयर है। पांचवा आपके नाग है, आप कहेंगे नाग आपके टैंक प्रतिरोधी मिसाइल है, कौन सा है टैंक प्रतिरोधी मिसाइल है। तो इसको याद रखिएगा, एपीजे अब्दुल कलाम से संबंधित यह क्वेश्चन था। तो ये सारा का सारा इसको आपके क्या है, भारत के रक्षा अनुसंधान संगठन के प्रमुख रहे मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है, किसको, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को। इन्हीं के द्वारा आपके इंटीग्रेटेड गाइडेड आपके मिसाइल प्रोग्राम था, डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसको आपके क्या है अग्रणी भूमिका इन्होंने निभाई थी। दो हज़ार उन्नीस सौ तिरासी में इसको शुरू किया गया था। इस कार्यक्रम के तहत आपका अग्नि आ गया, पृथ्वी है, त्रिशूल है, नाग है और आपका आकाश है, इन मिसाइलों को तैयार किए गए, इसको याद रखना है आपको। फिर क्या है आपका, ये प्रश्न को थोड़ा स्टार लगा लेना, क्योंकि ऐसा का ऐसा प्रश्न आपके RAS PRE 2021 में पूछा था। RAS PRE 2021 था, उसमें क्या प्रश्न पूछा तो देखिएगा, तियानवेन वन इतना ही लिखा था। फिर आपके चार ऑप्शन दे दिए थे, चार ऑप्शन दे दिए थे तियानवेन वन। अब यहाँ पे क्या है आपके तियानलोंग टू है, क्या है आपके, आप कहेंगे तियानलोंग टू है, तो आपको सेम यानी उसी पैटर्न के ऊपर आपको प्रश्न मिल रहा है। तो ऐसे प्रश्न पूछे जाने की आपके संभावनाएं क्या है, बन जा रही है। तो आपके तियानवेन वन क्या था, आपके अंतरिक्ष स्टेशन का नाम था चाइना का, कौन सा चाइना का अंतरिक्ष स्टेशन। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या है, क्या चीन का अंतरिक्ष स्टेशन है, या चीन द्वारा लॉन्च किया गया रॉकेट है, चीन द्वारा लॉन्च की गई मिसाइल है, चीन द्वारा प्रोजेक्ट किया हुआ मानव मिशन है। तो क्या है इसका आंसर जल्दी से बता दीजिए। तो आप कहेंगे इसका आंसर बी है कि चीन द्वारा आपके लॉन्च किया गया एक रॉकेट है। क्या है, रॉकेट है, जिसको आपके मंगोलिया से आपके लॉन्च किया गया था इनको। तो इसके बारे में देखो सारी जानकारी। आपके चीन की स्पेस कंपनी है, क्या है, पाइनीर। कौन सी है, पाइनीर। इन्होंने आपके इनर मंगोलिया में, कहाँ पे आप कहेंगे इनर मंगोलिया में जियोक्वान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर, यहाँ से इसको क्या है अपना, इसको रॉकेट को लॉन्च किया था। टियोंगलोंग टू रॉकेट को आपके क्या लिया, आप कहेंगे रॉकेट को आपके लॉन्च किया, तो इसके बारे में याद होना चाहिए आपके कौन सा, टियोंगलोंग टू पक्का आएगा, इसको याद कर लीजिएगा। ये आपके रॉकेट है और किसके द्वारा लॉन्च किया गया, तो आप कहेंगे पोइनियर स्पेस कंपनी आपके चाइना की, उसके द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। ये आपके तीन चरणों वाला रॉकेट है। कितने चरणों वाला, तो आप कहेंगे तीन चरणों वाला रॉकेट है, जो आपके 2000 किलोग्राम की निचली कक्षा लियो के अंतर्गत, यानी लो अर्थ ऑर्बिट है, वहां पे ये क्या है 1500 किलोग्राम से 500 किलोग्राम की ऊंचाई पर आपके सूर्य समकालिक कक्षा के अंतर्गत क्या है उपग्रह ले जा सकते हैं। और इसको दूसरा नाम क्या है, तो आप कहेंगे स्काई ड्रैगन टू भी है। ड्रैगन नाम आए तो दिमाग में सीधा आपके किसका आना चाहिए, चाइना का आना चाहिए। लेकिन आप, आप इसके अंतर्गत कंफ्यूजन मत होना कि ये अंतरिक्ष स्टेशन है या रॉकेट है। आपको बताया था यहाँ पे, इसको देखिए यहाँ पे क्या है कि आपके तियानवेन फर्स्ट था वो आपके अंतरिक्ष स्टेशन है। ये क्या है आपके, आप कहेंगे अंतरिक्ष स्टेशन है चीन का। क्या है, अंतरिक्ष स्टेशन, चीन आपका अंतरिक्ष स्टेशन बना रहा है, उसका नाम है तियानवेन वन है। लेकिन आपके टियानलोंग टू क्या है, तो आप कहेंगे ये एक रॉकेट है, उसकी जो आपकी कंपनी है पायनियर स्पेस, उसके द्वारा लॉन्च किया गया था। इसको आपके स्काई ड्रैगन टू भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, तो आप कहेंगे स्काई ड्रैगन टू के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो याद रखना इसको, थोड़ा पर्टिकुलर ज्यादा ही याद रखना भाई, संभावना है सबसे ज्यादा इसी की है। ये प्रश्न देखो, ये अभी सारे के सारे जो प्रश्न आ रहे हैं ना, अब करंट अफेयर्स के प्रश्न आ रहे हैं जो आपके पिछले बारह महीनों तक चर्चा में रहे हैं, यहाँ से प्रश्न बन रहे हैं। तो इसको आपको याद रखना है, क्योंकि यहाँ से क्या है कि आपको ऐसे शब्द दे देगा कि हाल ही में चर्चा में रहने वाला टेम्पो क्या है, यानी आपके टेम्पो क्या है, और आपके सामने आपके चार ऑप्शन सेट कर दिए गए हैं। क्या है कि नासा द्वारा हाई रिजोल्यूशन वाली हवा गुणवत्ता निगरानी उपकरण है। दूसरा क्या है, नासा द्वारा बोना ग्रह पेटी में अनुसंधान के लिए एक निगरानी उपकरण है। नासा के द्वारा स्पेस एक्स के साथ पहला वाणिज्यिक अंतरिक्ष मिशन है। ये टेम्पो क्या है, जब आपके सामने टेम्पो शब्द आएगा ना तो दिमाग काम नहीं करेगा कि क्या है शब्द, क्योंकि तीनों ऑप्शन आपके साथ ऐसे ही सेट कर दिया, और चौथा आपका जो पसंदीदा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं, उसको भी यहाँ पे लगा दिया गया है। तो आपका इसका क्या आंसर होने वाला है, तो आप कहेंगे इसका ए आंसर होगा। क्या होगा, ए होगा, कि ये नासा के द्वारा आपके हाई रिजोल्यूशन वाली जो हवा है, वायु है, उसकी आपके क्वालिटी की जो है निगरानी करेगा। क्या करेगा, मॉनिटरिंग करेगा। तो इसके बारे में आपको देखिएगा, इसको भी स्टार लगा लेना भाई टेम्पो के लिए। टेम्पो आपके नासा का एक उपकरण है। क्या है, उपकरण है जो कि आपके अंतरिक्ष से अमेरिका में वायु प्रदूषण का क्या लगाएगा? आप कहेंगे पता लगा लगा सकता है। ये वैज्ञानिकों को वायु प्रदूषकों के बारे में उसके आपके जो स्रोत हैं, उत्सर्जक स्रोत हैं, उसकी निगरानी करने की क्या देगा? अनुमति देगा। टेम्पो उपकरण एक ग्रेटिंग आपके स्पिरोमीटर है जो कि आपके प्रकाश और पराबैंगनी जो यूवी तिरंगे हैं उनके प्रति आपके क्या है, अत्यधिक आपके संवेदनशील है। याद रखना, आपसे ये भी ऑप्शन में दिया जा सकता है, प्रकाश और आपके पराबैंगनी तरंग दैर्ध्य के प्रति ये क्या है, आप कहेंगे ये संवेदनशील है। आपके इसका फुल नाम क्या है, इसको देखिए, tropospheric emission monitoring of pollution. तो आपके टेम्पो का फुल नाम क्या हो गया कि tropospheric emission monitoring of pollution, इसको याद रखना। और इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, तो इन सारों को क्या है आपको याद करना है। इसको एक दो बार और आपको देख लेना है, यहाँ से प्रश्न पक्के बनेंगे क्योंकि 55 के आसपास यहाँ पे प्रश्न डाले हैं जो कि Current Affair से संबंधित है, आपके Current Affair से। तो टेम्पो को आपको फुल फॉर्म क्या है, आप कहेंगे tropospheric emission monitoring of pollution आपके, तो इसको याद रखना। इस किसका है, आपके नासा का एक उपकरण है। इस प्रश्न को देखिएगा, क्या है आपके भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो। इसरो बहुत ज्यादा चर्चा में रहता है, तो इसरो एक प्रोग्राम को शुरू किया जिसका नाम है आपके क्या है, स्टार्ट प्रोग्राम। क्या है आपके स्टार्ट प्रोग्राम। ये प्रोग्राम क्या है, भारतीय छात्रों को अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी में पेशेवर बनाना में ये मदद करेगा। क्या ऐसा है, क्या आपने पढ़ा है क्या ऐसा? दूसरा है कि ये कार्यक्रम आपके भौतिक विज्ञान और प्रौद्योगिकी के स्नातकोत्तर, शब्द देखना क्या है, स्नातकोत्तर और अंतिम वर्ष के आपके स्नातक छात्रों के लिए है। क्या ऐसा है क्या इस प्रोग्राम को? और दूसरा आपके तीसरा ऑप्शन क्या कह रहा है कि इसका स्टार्ट का फुल फॉर्म क्या है, अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी जागरूकता प्रशिक्षण कार्यक्रम इसका पूरा नाम है। क्या ऐसा है? यदि ऐसा है तो इसके डी ऑप्शन के ऊपर जाइए, यदि ऐसा नहीं है तो आपके इन तीनों में से जो आपको सबसे अच्छा ऑप्शन लगे उसके साथ में जाना है आपको। तो आप कहेंगे जो स्टार्ट प्रोग्राम है ये आपके इसरो का प्रोग्राम है। ये कहता है कि जो भारतीय छात्र है उनको आपके विज्ञान प्रौद्योगिकी के अंतर्गत अंतरिक्ष वाली जो प्रौद्योगिकी है उसको पेशेवर बनाना है। ये आपके भौतिक विज्ञान से संबंधित जो छात्र है उनके आपके जो स्नातकोत्तर विषय के अंतर्गत लिए हुए हैं या आपके स्नातक के अंतिम वर्ष में पढ़ रहे हैं उनके लिए इस कार्यक्रम को शुरू किया गया है। इसका फुल फॉर्म क्या है, अंतरिक्ष विज्ञान आपके प्रौद्योगिकी जागरूकता प्रोग्राम है। इसका आंसर आपके क्या हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा। इसको देखिएगा कि भारतीय अंतरिक्ष यानी इसरो के द्वारा हाल ही में छात्रों को अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विभिन्न पहलुओं का आपके क्या है अवलोकन प्रदान करने के लिए एक पहल शुरू की गई जिसका नाम है आपके space science and technology awareness training. इसका नाम क्या हो गया आपके स्टार्ट हो गया। क्या हो गया, स्टार्ट हो गया के नाम का ये कार्यक्रम प्रारंभिक स्तर पे आपके क्या है, ट्रेनिंग देता है। क्या देता है, आप कहेंगे ये ट्रेनिंग देता है जो कि आपके भौतिक विज्ञान और प्रौद्योगिकी के जो स्नातकोत्तर के अंतर्गत है या आपके अंतिम वर्ष यानी एमएससी कर रहा है या, या तो कोई एमएससी करेगा इस सब्जेक्ट से या क्या करेगा इस सब्जेक्ट से आपके बीएससी करेगा उसके अंतर्गत। इसका उद्देश्य क्या है कि भारतीय छात्रों को आपके अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी में पेशेवर बनाना, क्योंकि इसरो का अंतरिक्ष विज्ञान अन्वेषण कार्यक्रम में एक नए डोमेन के अंतर्गत विस्तार हो रहा है, क्योंकि हम अलग-अलग क्षेत्रों के अंतर्गत जा रहे हैं। हो सकता है फ्यूचर के अंतर्गत हम स्पेस आपके टूरिज्म को प्रमोट करें, तो उसके लिए आपके क्या है कि हमारे जो स्टूडेंट है उनका प्रमोट होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो इसको याद रखिएगा। आपके इसका आंसर क्या था, स्टार्ट प्रोग्राम का आंसर डी हो गया, और इसके बारे में सारी जानकारी यहाँ पे दे रखी है। निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है, यानी आपके ये आपके मिशन दे रखे हैं, एक तरफ आपके देशों के नाम है, ऐसा प्रश्न भी पहले पूछा गया है, तो हमने नए तरीके से इसके ऊपर प्रश्न बना दिया। एक तरफ आपके देश है, दूसरा आपके चंद्रमा के लिए मिशन है। आप तो चंद्रयान थ्री पढ़ के गए और आपसे दूसरे देशों के आपके क्या पूछ लिए, चंद्रयान का नाम पूछ लिया, मतलब चंद्रमा के मिशनों का नाम पूछ लिया, तब आपका क्या होगा, आपके पैरों से जमीन नीचे से क्या जमीन खिसकने लगेगी। इसलिए हम क्या है कि पूरा तैयार करके लाए। संयुक्त राज्य अमेरिका, क्या इसका आपके चंद्र टोई है क्या, सऊदी अरब का क्या आपके राशिद है क्या, या आपके दक्षिण कोरिया का पाथ फाइंडर है क्या, आपके कौन सा पाथ फाइंडर है क्या, और चीन का आपके चांग ए फाइव है क्या, क्या है चांग ए फाइव है क्या। इसके बारे में आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है, यानी आपके सही नहीं है। तो आप कहेंगे इसका आंसर क्या होने वाला है, बी आंसर होने वाला। कौन सा भाई, आप कहेंगे बी आंसर होगा, क्योंकि सऊदी अरब तो अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के अंतर्गत अभी तक काम शुरू ही नहीं किया था। आपके मिडल ईस्ट के अंतर्गत आपके काम ये राशिद वाला लूनर राशिद है, ये आपके लूनर राशिद है, ये आपके किसके द्वारा शुरू किया गया, तो आप कहेंगे ये आपके यूएई के द्वारा शुरू किया गया, संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा। किसके द्वारा, संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा शुरू किया गया है। इसके अंतर्गत आपके कौन कौन से हैं, इसके नाम देखिएगा। आपके होकेटो आर मिशन है, ये आपके जापान का है। किसका है, होकेटो आर मिशन, आप कहेंगे जापान का। सारे के सारे चंद्रमा से संबंधित मिशन है, एक साथ में है आपके सामने, तो रटना ही तो आपका काम है अब, और क्या बचा है। दूसरा क्या है आपके लूनर यानी रोवर आपके राशिद, राशिद वाला ऑप्शन में था, वहां सऊदी अरब दे रखा था, लेकिन है किसका, आप कहेंगे यूएई का है, क्योंकि आपके, आपके मिडल ईस्ट के अंतर्गत दो ही लोग काम कर रहे हैं अभी ज्यादा चर्चा में है, एक तो ईरान है, एक आपका सऊदी, आपके संयुक्त अरब अमीरात है, इसको याद रखना। तीसरा क्या है आपका चंद्र टोई है, ये किसका है, आप कहेंगे नासा का है चंद्र टोई। फिर आपके क्या है चीन द्वारा आपके चांग ए फाइव है, ये भी ऑप्शन में था हमारे सामने। फिर आपके आर्टेमिस कार्यक्रम है, कौन सा है, आप कहेंगे आर्टेमिस कार्यक्रम है, ऐसा प्रश्न भी आगे बन सकता है, आपके सामने आ सकता है। फिर आपका पाथ फाइंडर है, पाथ फाइंडर आपके कोरिया का है, साउथ कोरिया। अरे भाई उत्तरी वाला कोरिया कर पाएगा क्या ऐसा काम, क्योंकि वो तो मिसाइलें छोड़ता है, उसका काम क्या है, डराने का काम है। और दक्षिण कोरिया का काम क्या है, अन्वेषण करने का काम है। फिर आपके क्या है कि नासा के द्वारा आपके चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पे आपके किसको भेजा, वाइपर को भेजा। कौन सा वाइपर मिशन था, इसको भेजा था, याद रखना।
फिर आपके कैपिस्टोन आपके नासा के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इन सारे मिशनों के नाम याद कर लेना, कौन सी एजेंसी के द्वारा भेजा गया इसको याद कर लेना, पक्का एक प्रश्न देखने को मिल जाएगा। तो इनको याद करना है। आपके होकेटो जापान का है, लूनर रोवर आपके राशिद है, ये किसका है? तो आप कहेंगे यूएई का है। चंद्रटोई आपका किसका है? तो याद रखना आपके चंद्रटोई आपके नासा का है। फिर आपके कौन सा है? चांग ए फाइव। देखो चांग चाइना वाले तो आपको आसानी से पता चल जाएंगे, वो अपना नाम आसपास में ही रखता है। चांग ए फाइव आपके चाइना का है। पाथ फाइंडर किसका है? तो आप कहेंगे दक्षिणी कोरिया का है। आर्टेमिस मिशन किसका है? तो आप कहेंगे आर्टेमिस मिशन भी नासा का है। और नासा ने वाइपर मिशन भी भेजा था दक्षिण आपके ध्रुव के ऊपर, सफल नहीं हो पाया और सफल होने वाला भारत बना। चंद्रयान थ्री है वो भारत ने लॉन्च किया और पहला देश बन गया है। तो इन नामों को आपको याद करना है, ये महत्वपूर्ण है, इसको याद कर लीजिएगा भाई। आपके क्या है क्वेश्चन देखिए दस नंबर को, मावेन क्या है? भाई आपके सामने ऐसे नाम आ जाए और आप आपके बिना पढ़े हुए हो तो फिर आपको डर लगने लगता है कि पेपर क्या आ गया, टफ आ गया। तो आपको डरना नहीं है, प्रश्न ऐसे ही आते हैं, आप पेपर को देखना ज्यादा है ना, ऐसे बड़ी बड़ी लाइनों में लिखे हुए प्रश्न आए ना वो सबसे ईजी प्रश्न होते हैं। जो बड़ा प्रश्न आए ना वो सबसे ईजी होता है। ये प्रश्न आपके टफ होते हैं, जो छोटे आते हैं ना उसके बारे में आपको टफ होता है। ये क्या चंद्रमा के लिए मिशन है क्या? अभी हम पढ़ के आए थे, क्या ऐसा मिशन है क्या चंद्रमा के लिए? तो नहीं हो सकता। क्या ये मंगल ग्रह पे मिशन है क्या? ऐसा हो सकता है क्या? तीसरा क्या शुक्र ग्रह के लिए है क्या? चौथा आपका जुपिटर के लिए मिशन है क्या? तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा कि ये मोवेन आपके मंगल ग्रह पे मिशन है। किस पे? आप कहेंगे मंगल ग्रह पे मिशन है। अभी हम देखेंगे कि मंगल ग्रह पे किस किस देश ने आपके मिशन भेजे सारे के सारे। तो आप देखिए इसके अंतर्गत आपके मंगल ग्रह के ऊपर आपके मिशन क्या है, तो आप कहेंगे ये नासा के द्वारा आपके मोवेन को लॉन्च किया गया। अब नासा किस किस को लॉन्च करके देखना, तो नासा आपके देखो, नासा ने एक तो आपके मोवेन को लॉन्च किया, दूसरा आपके किसको लॉन्च किया, तो आप कहेंगे क्यूरियोसिटी रोवर को लॉन्च किया। याद रखना मोवेन को, क्यूरियोसिटी रोवर को, आपके इनसाइडर लैंडर को, किसको? इनसाइडर लैंडर को भी आपके मंगलयान के लिए, और फिर आपके परसिवरेंस रोवर को भी लॉन्च किया। तो नासा के द्वारा मंगल ग्रह का अध्ययन करने के लिए आपके कितने लॉन्च किए गए? आप कहेंगे चार। एक का नाम आपके मावेन है, दूसरा आपके क्यूरियोसिटी है, तीसरा आपके इनसाइडर लैंडर है, और चौथा आपके क्या है, परसिवरेंस रोवर है। तो इसको आपको याद रखना है, ये सारे के सारे अलग। अब देखो ये आपके किसका है, आप कहेंगे टियोन आपके चीन के द्वारा है। मार्स ऑर्बिटर मिशन कौन सा, आप कहेंगे मार्स ऑर्बिटर मिशन किसका है, आप कहेंगे मंगलयान है। देखो भारत के अलावा जितने भी देशों ने भेजे थे ना, गए फेल हो गए, फिर दूसरी बार भेजे तब सफल हुए। भारत ने पहली बार ही भेजा था और पहली बार में ही भारत क्या हो गया, आप कहेंगे सफल हो गया था। फिर आपका होप ऑर्बिटर किसका है, तो आप कहेंगे होप ऑर्बिटर आपके संयुक्त अरब अमीरात का है, ये आपके जापान की सहायता से भेजा गया। राशिद क्या है, याद है क्या राशिद, तो आप कहेंगे राशिद आपके किसका है, यूएई का है। किसके लिए है, तो आप कहेंगे चंद्रमा के लिए है।
देखो चंद्रमा के लिए तो आपका राशिद है, और होप वाला कौन सा होप ऑर्बिटर है वो आपके क्या है, मंगल के लिए। किसके लिए? मंगल के लिए। किसका है? यूएई का है। फिर आपके मार्स एटमॉस्फेयर एंड टाइल आपके एवोल्यूशन, ये किसका है? तो आप कहेंगे ये नासा के द्वारा आपका जो आपके लॉन्च किया गया मोवेन मंगल ग्रह के ऊपर। इसकी फुल फॉर्म है आपके मोवेन की क्या है, आप कहेंगे मोवेन की फुल फॉर्म है क्या है आपके मार्स एटमॉस्फेयर एंड आपके टाइल इवोल्यूशन। ये आपके मंगल ग्रह पे गया था, आपके मोवेन आपके उपग्रह उसका नाम है, जो कि आपके मंगल की कक्षा की क्या करता है, आपके परिक्रमा करता है। तो आपको याद रखना नासा के कौन कौन से नाम है, एक का नाम है मोवेन, एक क्यूरोसिटी है, एक आपके इनसाइडर लैंडिंग है और एक आपके परसिवरेंस है। चाइना का आपके टियन वन है, मार्स ऑर्बिटर मिशन आपके भारत का है, और होप ऑर्बिटर मिशन किसका है? तो आप कहेंगे संयुक्त अरब अमीरात का है आपके होप ऑर्बिटर मिशन। इसको देखिएगा, कभी कभी चर्चा में रहने वाला, ये प्रश्न है आपके, कभी कभी चर्चा में रहने वाला आपके बीपी कोलंबो या बेपी कोलंबो, इसको बेपी कोलंबो भी कहा जाता है। बेपी कोलंबो क्या है इसके बारे में बताना है। यानी कभी कभी आपके चर्चा में रहने वाला बीपी कोलंबो या बेपी कोलंबो क्या है? जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका का बुध ग्रह के लिए एक संयुक्त मिशन है क्या? क्या जापान और आपके संयुक्त अमेरिका का, संयुक्त राज्य अमेरिका का बुध ग्रह के लिए उपग्रह है क्या, ये मिशन है क्या? दूसरा आपके यूरोपीय एजेंसी और जापान का बुध ग्रह के लिए एक संयुक्त मिशन है क्या? तीसरा आपके जापान और श्रीलंका का बुध ग्रह के लिए एक संयुक्त मिशन है क्या? और तीसरा आपके कौन सा है? तो आप कहेंगे जापान और दक्षिण कोरिया का, किसका? जापान और दक्षिण कोरिया का बुध ग्रह के लिए एक संयुक्त मिशन है क्या? देखो आपने हमेशा सुना है कि श्रीलंका की आपकी राजधानी कोलंबो, क्या है? कोलंबो। और ऑप्शन आपके क्या है कि दिमाग में वो कोलंबो वाला, ये कोलंबो सेट हो गया, बेपी कोलंबो वाला, तो क्या कि वही ऑप्शन होगा क्या? तो आप कहेंगे वो ऑप्शन नहीं होने वाला है, ये सी ऑप्शन नहीं होगा, जापान और श्रीलंका का नहीं होगा, इसका ऑप्शन क्या होगा आपका बी होगा। देखो कोलंबो से आप श्रीलंका पे मत चले जाना, गलत हो जाएगा आपका, क्योंकि ये आपका यूरोपीय स्पेस एजेंसी और जापान है, इसका आपके बुध ग्रह के लिए मिशन है। कौन सा है? बुध ग्रह के लिए मिशन है। तो आपके बेपी कोलंबो को याद रखना जरूर है, ये महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन में आपके क्या श्रीलंका भी दे रखा है, और कोलंबो किसकी राजधानी है? श्रीलंका की है, तो ऐसे गलत हो सकता है। आपके भारत का पहला स्वदेशी विमानवाहक पोत है, कौन सा? आपके भारत का पहला स्वदेशी विमानवाहक पोत है, इसका क्या नाम है, इसके बारे में आपको बताना है। तो आपके कौन सा है? आईएनएस विराट है क्या? क्या आईएनएस विराट है या आईएनएस अरिहंत है, आईएनएस विक्रांत है क्या, या आईएनएस तिहायु है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? आईएनएस विक्रांत। आपके कौन है? आईएनएस विक्रांत है आपके, आपके पहला स्वदेशी विमानवाहक पोत है। दूसरा आपका विक्रमादित्य है, कौन सा है? दूसरा विक्रमादित्य है। तो देखो इसके बारे में सारी, विक्रांत जिसका अर्थ क्या होता है, आप कहेंगे साहसी होता है। क्या होता है? साहसी होता है। का भारत का पहले विमानवाहक पोत के नाम पे रखा गया है, क्योंकि इसको हमने यूके से खरीदा था, 1961 में कमीशन किया था, लेकिन कुछ समय के बाद में इसको क्या है आपके डी कमीशन कर दिया। लेकिन अब भारत ने जो पहला वापस बनाया था अपना स्वदेशी रूप से विमानवाहक पोत, उसका नाम हमने उसी विक्रांत के नाम पे रखा है। तो आपके क्या है आईएनएस विक्रांत के कमीशन के साथ ही भारत के पास अब दो कार्यशील विमानवाहक पोत होंगे। कितने? आप कहेंगे दो। एक का नाम आपके क्या है तो आप कहेंगे आईएनएस विक्रमादित्य। ये भारत ने आपके रूस से लिया था, भारत का नहीं है, तो इसको याद रखना है। तो आपका भारत का स्वदेशी है तो आपके विक्रांत आ जाएगा। और ये हमने कहां से, क्योंकि पहले विक्रांत तो आईएनएस विक्रांत जो पहले वाला था वो भी हमने यूके से लिया था, और दूसरा आपका आईएनएस विक्रमादित्य वो भी हमने बाहर से किया था। लेकिन आपके आईएनएस जो विक्रांत था पुराने वाला जो यूके से लिया था उसका डी कमीशन कर दिया गया। उसके बाद में हमने नया बनाया जो कि आपके स्वदेशी रूप से विकसित था पहला विमानवाहक। तो हमने कहा कि भाई पहला पहला जो नाम होता है ना वो बहुत महत्वपूर्ण होता है, तो हमने उसी के नाम पे रख दिया, तो आईएनएस विक्रांत हो गया। फिर आपके क्या आईएनएस अरिहंत, क्या है आईएनएस अरिहंत, ये आपसे मिलान वाले पूछे जा सकते हैं। एक आईएनएस विक्रांत पूछ लिया, एक अरिहंत पूछ लिया। ये आपका क्या पहला सशस्त्र परमाणु संचालित आपके पनडुब्बी है, यानी आपका पहला सशस्त्र परमाणु संचालित पनडुब्बी के नाम क्या है अरिहंत है। और आईएनएस विराट क्या है तो आप कहेंगे वायुयान वाहक पोत है। तो आईएनएस विराट वायुयान वाहक पोत है। अरिहंत क्या है आपके परमाणु संचालित आपकी पनडुब्बी है पहली भारत की। और आईएनएस आपके विक्रांत क्या है तो आप कहेंगे स्वदेशी रूप से आपका विकसित विमानवाहक पोत है। कौन सा विमानवाहक पोत है, तो इसके बारे में आपको याद करना है भाई, इसके बारे में आपको याद करना है, सारा महत्वपूर्ण है आपके लिए। इसके बारे में देखो निसार, इसको थोड़ा लगा लेना क्योंकि आज रात को आने वाले हमारे यूएसए के आपके राष्ट्रपति जो बाइडन साहब आएंगे, तो इसको लेके भी चर्चा होगी कुछ। पहले आपके मोदी जी गए थे आपके पहली राजकीय यात्रा पे, तब भी चर्चा करके आए थे, तो अब ये वापस चर्चा में आ गया। वैसे ये तो तीन साल पहले का है, तीन साल पहले से इसके ऊपर काम चल रहा है, लेकिन चर्चा में अभी आया है। ये एक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है, ये नासा और इसरो का सिंथेटिक आपके क्या है अपर्चर रडार है। निसार देखो, ये निसार, इस निसार के अंतर्गत एन का मतलब आपका नासा है और आई का मतलब आपके अब इंडिया नहीं भारत है, इंडिया, क्योंकि चर्चा में चल रहा है ना, तो इंडिया भारत संविधान में कुछ अलग लिख रखा है। अब देखो क्या होने वाला, क्वेश्चन भी आ सकता है यहाँ से। और ये आपके क्या सिंथेटिक अपर्चर रडार है, इसकी फुल फॉर्म में ही आपके क्या है ये इसका दूसरा ऑप्शन, तो इसका मतलब दूसरा ठीक है, पहला वाला भी ठीक है। आपके क्या है आपके सिंथेटिक अपर्चर रडार है। ये रडार क्या करती है आपके पृथ्वी के ऊपर आपके क्या क्या संसाधन है, कहाँ पे ज्यादा संसाधन है, डेगाना में कौन सा मिला था आपके, बिलाड़ा में कौन सा मिलेगा, बाकरोटा में क्या मिलने वाला है, तो ये आपके सारी चीजें देखेगा। तो इसका मतलब आपसे सही कूट के बारे में पूछा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आप कहेंगे एक और दो, आपके दोनों के दोनों स्टेटमेंट आपके राइट है। ये एक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है, ये नासा और इसरो का सिंथेटिक अपर्चर रडार, इसकी फुल फॉर्म ही है ये।
तो इसके बारे में याद रखना कि दोनों के दोनों स्टेटमेंट आपके क्या है, राइट है। अब देखिएगा निसार, निसार का पूरा अर्थ क्या है कि नासा इसरो सिंथेटिक आपके अपर्चर रडार, आपके NASA ISRO synthetic aperture radar satellite है। इसकी उन्नत प्रणाली पृथ्वी की साफ तस्वीरें क्या करेगी, हमें प्रदान करेगी। पृथ्वी पर होने वाली आपके प्राकृतिक घटनाएं हैं उसकी हम बेहतर जानकारी क्या कर सकते हैं, आप कहेंगे जुटा सकते हैं। कहाँ पे कितनी हानि हुई है उसके बारे में देख सकते हैं, बाढ़ का कहाँ पे कितना नुकसान हुआ है उसको देख सकते हैं। तो आपके निसार को याद रख लीजिएगा। निसार के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है इस पीडीएफ से पढ़ लेना, इस वीडियो को देख लेना, आपके रक्षा और अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी से संबंधित आपके प्रश्न सारे सही हो जाएंगे। इसको देखिएगा, आपके क्या है चौदह नंबर क्वेश्चन, डीआरडीओ और इजराइल। देखो इजराइल से संबंधित हम जो भी करते हैं ना इजराइल के साथ में, वहां से प्रश्न पक्का आता है, इजराइल के साथ से प्रश्न आता है। तो आपके डीआरडीओ और इजराइल आपके एरोस्पेस इंडस्ट्रीज का आपका संयुक्त उद्यम क्या हम विकसित करने जा रहे हैं, तो इसके बारे में आपके क्या है बताना है आपको। क्या यू आर एस सी बना रहे हैं या आई I R S बना रहे हैं या आपके एम आर एस ए एम बना रहे हैं या आपके डार्ट बना रहे हैं, तो इसके बारे में बताइए कि हम किसको बना रहे हैं। इसके बारे में आपको क्या करना है, आपको बताना है। तो देखो इसका आपका सी ऑप्शन हो जाएगा कि आपके सी ऑप्शन क्या है कि मीडियम रेंज आपके सरफेस टू एयर मिसाइल, इसका फुल फॉर्म क्या है, medium range surface to air missile. ये हम किसके साथ कर रहे हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा इजराइल के साथ कर रहे हैं। तो आपके एम आर एस एम मिले तो आपको इजराइल के साथ में टिक कर देना है। किसके साथ में, आपके इजराइल के साथ में। देखो भारतीय सेना के उपयोग हेतु रक्षा अनुसंधान विकास संगठन आपका डीआरडीओ, इसका आपके पिछली बार क्वेश्चन पूछा गया था डीआरडीओ से, और इजराइल एरोस्पेस के द्वारा संयुक्त रूप से विकसित सतह से हवा में आपके मार करने वाली मिसाइल प्रणाली, मतलब आपके medium range surface to air missile, इसको हम क्या कर रहे हैं, दोनों विकसित कर रहे हैं। ये संयुक्त उद्यम है किसका, आपके भारत का और इजराइल का। किसका, भारत और इजराइल का। इसको याद रखिएगा, इजराइल से पहले प्रश्न पूछा हुआ है तो वापस पूछे जाने की आपके क्या है संभावनाएं हैं। ये देखिए निम्नलिखित में से कौन सी एक भारतीय नौसेना की आपके पनडुब्बी नहीं है। क्या पूछा, आपके पनडुब्बी नहीं है, भारतीय नौसेना की आपके पनडुब्बी नहीं है। देखो आईएनएस शिशुमार है क्या, आईएनएस चक्र है क्या, आईएनएस सिंधु रक्षक है क्या, आईएनएस विराट है क्या। तो अभी हम क्या पढ़ के आए कि आईएनएस विराट क्या है आपका, आपके आईएनएस विराट के बारे में पढ़ के आए थे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आपके डी हो जाएगा। तो देखो भारतीय नौसेना की जो आईएनएस विराट है वो आपके क्या है, आप कहेंगे वायुयान पोत है। कौन सा है आपका, वायुयान पोत है। अरिहंत क्या है आपका, आईएनएस अरिहंत के बारे में भी पढ़ा था, आईएनएस अरिहंत आप कहेंगे परमाणु, परमाणु संचालित पनडुब्बी है, संचालित पनडुब्बी है, इसको याद रखना। आईएनएस विक्रांत क्या है? आप कहेंगे विमानवाहक, विमान वाहक पोत है। और वायुयान वाहक पोत कौन सा है? आईएनएस विराट, वायुयान वाहक पोत है, इसको भी याद रखना। फिर आपसे पूछ ले आईएनएस विक्रमादित्य क्या है, तो ये भी आप कहेंगे विमान वाहक पोत है, ये आपका स्वदेशी है। आपके विक्रांत क्या है? आप कहेंगे विक्रांत वाला स्वदेशी है और विक्रमादित्य है वो आपका क्या है, विदेशों से हमने आयात किया है, तो इसको आपको याद रखना है। इस प्रश्न को देखिएगा, आपके क्या है, आई एक्स पी ई का पूरा नाम क्या है, full form for I X P, इसका आपको क्या है पूर-, पूरा नाम बताना है भाई। क्या imaging space X polarimeter explorer, दूसरा है आपका इमेजिंग एक्सरे आपके polarimeter explorer, imaging X max polarimeter explorer, imaging space asteroid poly, polarimeter explorer. चारों के चारों नाम आपके आसपास मिल रहे हैं, मतलब इसकी फुल फॉर्म बनाई हुई है चारों के चारों। एक प्रश्न आपके जरूर ऐसा आता है, तो आपको इसका आंसर क्या हो जाएगा आपके इमेजिंग एक्सरे पोलरीमीटर एक्सप्लोरेशन, यानी इस एक्स का मतलब आपके क्या है, एक्सरे वाला, स्पेस एक्स वाला नहीं है, एक्स मैक्स वाला नहीं है और स्पेस एस्ट्रॉयड वाला नहीं है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, बी नंबर आंसर हो जाएगा। इसको याद रखना, ये भी आपके चर्चा में रहा है, ये करंट में रहा है 2023 के अंतर्गत, इसको याद रखिएगा। तो इसके बारे में देखिए कि इमेजिंग एक्सरे पोलरीमीटर एक्सप्लोरर ये आपके नासा की और आपके इतावली, कौन सी आपके इतावली अंतरिक्ष एजेंसी है, इन दोनों का संयुक्त प्रयास है, इसके बारे में याद रखना, ये चर्चा में रहा है, इसको स्टार लगाया जा रहा है, प्रश्न पूछे जाने की संभावना है कि आपके इमेजिंग एक्सरे पोलरीमीटर एक्सप्लोरर आपके आई एक्स पी ई अंतरिक्ष वेधशाला है आपके नासा की और इतावली अंतरिक्ष एजेंसी की। ये क्या करेगी आपके ब्रह्मांड में आपके सुदूर और रहस्यमयी जो पिंड है, ब्रह्मांड के अंतर्गत आपके सुदूर और रहस्यमयी पिंड है, सुपरनोवा के जो अवशेष हैं और आपके सुपरमैसिव ब्लैक होल है, कौन सा सुपरमैसिव आपके ब्लैक होल है, अनेक उच्च ऊर्जा के पिंडों का क्या करेगी आपके अध्ययन करेगी। क्या करेगी आपके आई एक्स पी ई।
यानी आपके इमेजिंग एक्सरे पोलरीमीटर आपके एक्सप्लोरर, ये आपके अध्ययन करेगा किस किस का है आपके संयुक्त उद्यम, तो आप कहेंगे ये नासा का है और आपके इतावली अंतरिक्ष एजेंसी का है। तो याद रखिएगा आपके नासा का है और आपके इतावली अंतरिक्ष एजेंसी का है, तो इसको याद रखिएगा भाई, ये महत्वपूर्ण है, आपके पूछा जा सकता है, इसकी फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, संयुक्त उद्यम किसका है ये भी आपसे पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना नासा, यहाँ जापान दिया जा सकता है, तो जापान नहीं है, यहाँ पे कौन सा इतावली है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसको देखिए, चेन्नई में launch anti submarine warfare shallow watercraft श्रेणी का आपके तीसरा जहाज कौन सा है, इसके बारे में बताना कि तीसरा जहाज चेन्नई में लॉन्च एंटी सबमरीन आपके वारफेयर सेलो वाटर आपके क्राफ्ट श्रेणी का तीसरा जहाज, क्या आपके अनारला है, क्या आपके अर्गला है, तीसरा आपके अंजदीप है, या आपके चौथा अंशदीप है। तो इसके बारे में बताना है कि भाई तीसरा जहाज कौन सा है, तो आप कहेंगे जो अंजदीप है ये आपके तीसरा जहाज है। कौन सा? अंजदीप आपके तीसरा है। इसके बारे में देखिए कि भारतीय नौसेना, ये आपके रामनाथ आपके क्या है, राजनाथ सिंह जी है, इन्होंने आपके लॉन्च किया था आपके भारतीय नौसेना के anti submarine warfare shallow watercraft के आठ जहाज बन रहे हैं, उसमें से आपके तीसरे का क्या नाम है, तो आप कहेंगे अंजदीप है। कौन सा है, आपको याद रखना है अंजदीप के बारे में, अंजदीप को याद रखना। इसको लॉन्च कहाँ से किया गया, आप कहेंगे तमिलनाडु का, आपके तमिलनाडु के कट्टुपल्ली बंदरगाह के अंतर्गत आपके लार्सन एंड टुब्रो शिपयार्ड से लॉन्च किया गया है। लार्सन एंड टुब्रो शिपयार्ड से लॉन्च किया गया। ये भी पूछा जा सकता है कि कहाँ पे है लार्सन एंड टुब्रो शिपयार्ड, आप कहेंगे तमिलनाडु के अंतर्गत है। कहाँ पे भाई? तमिलनाडु के अंतर्गत है। Anti submarine warfare shallow watercraft आपका कौन सा हाल ही में लॉन्च किया गया, तो आप कह देंगे अंजदीप किया गया। कौन सा आपका आंसर हो जाएगा कि भाई अंजदीप को आपके लॉन्च किया गया है, तो इसको आपको याद रखना है, ये आपके क्या है महत्वपूर्ण है, इसको याद रखिएगा। हाल ही में देखो ये भी करंट का है आपके, हाल ही में भारत का प्रथम यात्री ड्रोन, आपके हाल ही में भारत का प्रथम यात्री ड्रोन का आपके मोदी जी ने उद्घाटन किया था, उसका नाम क्या है, जिसका नाम क्या है? रिसेंटली इंडिया फर्स्ट आपके passenger drone was inaugurated named, आपके इसका क्या नाम है, तो आप क्या बता देंगे, क्या इसको तनुजा के नाम से जाना जाता है, या आपके सिंधुजा के नाम से, करुणा के नाम से, या आपके वरुणा के नाम से, तो किसके नाम से जाना जाता है, तो इसके बारे में आपको बताना है कि आपका जो वरुणा है, इस वरुणा को आपके क्या है, आप कहेंगे पहला यात्री ड्रोन है। कौन सा है? भारत का पहला यात्री ड्रोन है। तो इस वरुणा के बारे में जानिएगा कि वरुणा भारत का पहला ड्रोन है जो मानव पेलोड ले जा सकता, मतलब मानव को ले जा सकता है, ये ड्रोन है ऐसा। इसकी रेंज आपके कितनी है, तो आप कहेंगे 25 किलोमीटर। अरे भाई मानव को ड्रोन कितना ले जाएगा, कोई 100 किलोमीटर थोड़ी जाएगा, आपके जयपुर से अजमेर थोड़ी जा सकता है। तो 25 किलोमीटर ड्रोन 130 किलोग्राम के पेलोड ले जा सकता है, मतलब एक व्यक्ति जिसका 130 किलोग्राम वजन है वहां तक दो व्यक्ति भी जा सकते हैं 60-60 किलो के, ऐसा नहीं कि एक व्यक्ति जा सकता है।
और इसकी उड़ान का समय आपके 25 से 30 मिनट है, फिर आपके बैटरी को क्या करना पड़ेगा, चार्ज करना पड़ेगा। तो वरुणा को याद रखना कि वरुणा क्या है कि आपके भारत का पहला ड्रोन है। तो पहला ड्रोन तो बहुत आए, लेकिन आपको बता देना है कि नहीं, ऐसा पहला ड्रोन जो आपके क्या है, मानव को ले जा सकता है, मानव को ले जा सकता है। ये सारे करंट के अंतर्गत रहे हैं पिछले बारह महीनों के अंतर्गत, वही आपके सामने प्रश्न आ रहे हैं, तो इसको देख लेना अच्छे से। इसको देखिए, हाल ही में डीआरडीओ ने कहां पर एकेडमी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन किया है? आपके एकेडमी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन आपके डीआरडीओ ने कहां पे किया है, इसके बारे में बताना है। देखो, आप राजस्थान के आर आर एस का पेपर दे रहे हैं, rpsc का, तो आपको पहला ऑप्शन यहाँ पे दिया है कि आपके आईआईटी जोधपुर, आपके मुंबई आईआईटी, मद्रास आईआईटी और हैदराबाद आईआईटी। तो इसको कहाँ पे आपके क्या है, आपके एकेडमिक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन आपके कहाँ पे किया डीआरडीओ ने, तो आप कहेंगे आईआईटी हैदराबाद के अंतर्गत। कहाँ पे? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा आईआईटी हैदराबाद को याद रखिएगा। डीआरडीओ का आपके सेंटर यानी आपका एकेडमी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन आपके डीआरडीओ ने कहा हैदराबाद आईआईटी, इसको याद रख लेना, ऐसा भी प्रश्न पूछा गया है पहले। अगला प्रश्न देखिए, ये भी थोड़ा लगा लेना क्योंकि पिछले बारह महीनों में आप भी इस मुद्दे पे इस चर्चा कहीं ना कहीं आपने भी इसकी चर्चा की है, तो याद रखना। अग्निवीरों के पहले बैच की पासिंग आउट परेड कहां पर आयोजित हुई? मतलब आपके आपके जो अग्निवीर है, इन अग्निवीरों का जो पहला बैच था, इनकी जो पासिंग आउट परेड है वो आपके किसके ऊपर आपके आयोजित की गई? आईएनएस कदमत के ऊपर, आप कहेंगे आईएनएस कदमत के ऊपर हुआ है, आईएनएस चिल्का के ऊपर हुआ है, या आईएनएस कावेरी के ऊपर, या आईएनएस आपके करुणा के ऊपर। तो आपको इसके बारे में बता देना है कि जो आपका आईएनएस चिल्का है, कौन सा आईएनएस, आप कहेंगे आईएनएस चिल्का है, यहाँ पे आपके अग्निवीरों का जो पहला बैच था उसकी आपके पासिंग आउट परेड हुई है। कौन सी आपके, आप कहेंगे अग्निवीरों की पासिंग आउट परेड अग्निवीर के पहले बैच की, प्रथम बैच था, इस प्रथम बैच की आपके क्या है, passing out parade, passing out आपके परेड का आयोजन कहां पे हुआ है, तो आपका आंसर हो जाएगा कि आईएनएस आपके चिल्का, याद रखना आईएनएस चिल्का। ऐसे आपको क्वेश्चन मिलेंगे, देखना। अग्निवीरों का पहला बैच पासिंग आउट परेड आपके कब हुई? देखो दो हज़ार तेईस के अंतर्गत, 28 मार्च 2023 के अंतर्गत आपके पासिंग आउट परेड हुई है। और कहाँ पे हुई है? आप कहेंगे आईएनएस चिल्का के ऊपर हुई है। कहाँ पे भाई? आईएनएस चिल्का के ऊपर आपके आयोजित की गई है, याद रखिएगा इसको। अगला प्रश्न देखिए, इस प्रश्न को लगा लेना, ये भी पूछे जाने की आपके सबसे ज्यादा संभावना इसकी भी है कि अंतरिक्ष के आपके रहस्य से आपके पर्दा उठाने के लिए, अंतरिक्ष के रहस्य से आपके क्या है, आप कहेंगे पर्दा उठाने के लिए एशिया के सबसे बड़ा फोर मीटर इंटरनेशनल आपके लिक्विड मिरर टेलीस्कोप कहां पर स्थापित किया गया है? एशिया का सबसे बड़ा four metre international liquid mirror telescope आपके कहां पे लॉन्च किया गया? क्या आपके देहरादून उत्तराखंड में लॉन्च किया गया, माउंट आबू आपके राजस्थान में लॉन्च किया गया, तीसरा आपके नैनीताल उत्तराखंड के अंदर लॉन्च किया गया, चौथा आपके क्या है उदयपुर राजस्थान में लॉन्च किया गया। दो आपके उत्तराखंड के ऑप्शन है और दो ही आपके कहाँ के हैं, तो आप कहेंगे दो ही आपके राजस्थान के ऑप्शन है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? आप कहेंगे नैनीताल उत्तराखंड के अंतर्गत। कहाँ पे? आप कहेंगे नैनीताल उत्तराखंड के अंतर्गत आपका देव स्थल है, उस स्थान का नाम आपके क्या है, देव स्थल है। वहां पे आपके क्या है, एशिया का सबसे बड़ा four metre international liquid meter आपके टेलीस्कोप को लॉन्च किया गया। जैसे ही प्रश्न आए, देखो देहरादून उत्तराखंड भी दे रखा है, याद रखना, हो सकता आपको नैनीताल नहीं मिले, आपको ये, ये मिल जाए, देव स्थल आपके उत्तराखंड मिल जाए तो भी आपका ठीक है, क्योंकि नैनीताल के अंदर है आपका ये आपका देव स्थल, तो इसको याद रखना। इसका आंसर आपके क्या हो गया, सी हो गया है। तो आप कहेंगे उत्तराखंड के Nainital Aryabhatta research institute of observation sciences, आपके एराइज को याद रखना, ये भी कहाँ पे है आपके, ये नैनीताल के अंतर्गत है। यदि आपको ये मिल जाए Aryabhatta research institute of observation sciences आपके कहाँ पे है, तो आप कहेंगे नैनीताल के अंतर्गत है। कहाँ पे है भाई? आपका नैनीताल के अंतर्गत है। दूसरा आपका कौन सा है, तो आप कहेंगे एशिया का सबसे बड़ा आपके फोर मीटर इंटरनेशनल लिक्विड आपके मिरर टेलीस्कोप कहाँ पे है, तो ये भी आपके नैनीताल के अंतर्गत है। इसके अंतर्गत यहाँ पे लॉन्च किया गया है। इसका उद्घाटन किन्होंने किया था, अभी आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं है, अब आपके राज्यपाल चेंज हो गए हैं। तो उत्तराखंड में आपके दो इंस्टीट्यूट है आपके, एक तो आपके Aryabhatta research institute of observation sciences और दूसरा आपके कौन सा है, आप कहेंगे एशिया का सबसे बड़ा four metre international liquid mirror telescope आपके कहाँ पे है, आप कहेंगे नैनीताल के अंतर्गत है, इसको याद रखिएगा। आईएनएस तारमुगली क्या है, आईएनएस आपको आईएनएस तारमुगली को भारत के सागर मिशन के अनुरूप किस देश को आपके स्थानांतरित किया गया है? आईएनएस आपका जो सागर मुगली है, तार मुगली है, वो भारत का एक सागर मिशन है। अपने पड़ोसी देशों के साथ आपके समुद्र तटीय क्षेत्र है, उन देशों के साथ अच्छे संबंध स्थापित करने के लिए भारत ने आपके सागर मिशन को शुरू किया था। उसी सागर मिशन के तहत आपका आईएनएस तार मुगली है वो किस देश को दिया गया? तो आपके क्या सिंगापुर को दिया है, या आपके श्रीलंका को दिया है, या आपके मालदीव को दिया है, या जापान को दिया है? तो इसका आंसर आपके क्या हो जाएगा, आप कहेंगे मालदीव को दिया गया है आईएनएस तार मुगली। तो आप कहेंगे आईएनएस याद रख लेना आपके तार मुगली किसको दिया गया, आप कहेंगे ये आपके आईएनएस तार मुगली है, इसको आपके भारत ने किसने, आप कहेंगे भारत ने किसको दिया, मालदीव को दिया।
किसको दिया? आप कहेंगे भारत ने किसको दिया भाई? आपका आंसर हो जाएगा कि आपके मालदीव को दिया गया। किसको दिया गया? मालदीव को दिया गया। ऐसा एक आपसे और पूछ लिया जाए, I N S Kirpan, I N S Kirpan आपके किसको दिया भारत ने? तो आप कहेंगे ये भी भारत ने दिया था। किसको दिया? तो आप कहेंगे वियतनाम। जो आप हमारे शत्रु का आपका शत्रु होता है वो हमारा मित्र होता है, तो आपके वियतनाम को दिया, क्योंकि वियतनाम और चाइना के बीच में हमेशा क्या है, डिस्प्यूट चलता रहता है, इसलिए आपके क्या है I N S कृपाण दिया। कौन सा दिया? तो आप कहेंगे I N S कृपाण आपके याद रख लेना इसको, I N S कृपाण आपके वियतनाम को दिया। तार मुगली किसको दिया? मालदीव को दिया। तार मुगली मालदीव को दिया गया है और I N S आपके कृपाण किसको दिया गया है? तो आप कहेंगे वियतनाम को दिया गया। किसको? आप कहेंगे, आप कहेंगे ये किसको दिया गया? वियतनाम को दिया गया है। तो इसका याद रखना आपका, यानी मालदीव को आपके कौन सा दिया गया? आईएनएस तारमुगली। और आपसे पूछ लिया जाए आईएनएस कृपाण किसको दिया गया, तो आप कहेंगे वियतनाम। वियतनाम आपके किस सागर के अंतर्गत है? तो आपका प्रशांत, प्रशांत महासागर। प्रशांत महासागर में भी वो कहाँ पे है? तो आप कहेंगे दक्षिणी चीन सागर के अंतर्गत है। कहाँ पे? दक्षिणी चीन सागर। और आपका मालदीव कहाँ पे है? तो आप कहेंगे हिंद महासागर। आप देखना श्रीलंका के नीचे मालदीव है आपका। आठ डिग्री चैनल हमारा लक्षद्वीप को इससे अलग करता है, याद रखना आपको तारमुगली और कृपाण के बारे में। आईएनएस तारमुगली को भारत ने सागर मिशन के अनुरूप आपके मालदीव को स्थानांतरित किया है, तो इसको याद रख लेना है। हाँ, इसको भी लगा लेना। देखो सारे करंट के प्रश्न हैं। कभी कभी चर्चा में रहने वाला आर्टेमिस मिशन है, कभी कभी आपके चर्चा में रहने वाला आपके आर्टेमिस मिशन है। क्या ये सूर्य से संबंधित मिशन है, शुक्र से संबंधित मिशन है, चंद्रमा से संबंधित मिशन है या मंगल से संबंधित मिशन है? तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा कि ये चंद्रमा से संबंधित मिशन है। हमारे आपके देश के प्रधानमंत्री आपके मोदी जी राजकीय यात्रा पे, पहली अमेरिका की राजकीय यात्रा पे गए थे, तब आपके डिस्कशन करके आएगी हम भी आपके आर्टेमिस मिशन समझौते का जो फेज फर्स्ट है इसके अंतर्गत आपके शामिल होंगे। तब से ये चर्चा में आ गया आपके Artemis mission, Artemis first mission. तो इसके बारे में देखिएगा, हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री संयुक्त राज्य अमेरिका की जो यात्रा थी उस यात्रा में आपके आर्टेमिस समझौते में शामिल होने की क्या कर दी है घोषणा। ये अभी गए हैं आपके, याद रखना आपके कब गए थे, आपके जुलाई के अंतर्गत गए थे, इसको याद रखना आपके। आर्टेमिस आपके फर्स्ट चंद्रमा पर मानव रहित आपके अंतरिक्ष मिशन है, ये भी पूछा जा सकता है। आपसे ऑप्शन सेट कर दे, चंद्रमा के ऊपर मानव सहित मिशन है, चंद्रमा के ऊपर मानव रहित मिशन है, तो आपको याद रखना रहित मिशन है। ये आपके 2022 को नासा के केनेडी स्पेस सेंटर से स्पेस लॉन्च सिस्टम पर ओरियन नामक अंतरिक्ष यान से प्रक्षेपण के साथ में आपका प्रो-, आपका यह प्रोग्राम प्रारंभ हुआ था, उसमें हम भी शामिल हो गए आर्टेमिस फर्स्ट मिशन के अंतर्गत, याद रखना भाई। आपका आर्टेमिस फर्स्ट मिशन है, इस समझौते के अंतर्गत भारत भी शामिल हो गया, इसकी घोषणा कर दी है। और आपके मोदी जी आपके आज आने वाले हैं जो बाइडेन साहब, तो जो बाइडेन के साथ में हमने इसके ऊपर भी आपके क्या है समझौता किया है, तो इसको आपका याद रखना है। क्या है, इसको याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है आपके।
इसको भी स्टार लगा लेना, ये भी आपके करंट में रहा है। हाल ही में चर्चा में रहा आपका साइके मिशन किस देश के द्वारा आपका लॉन्च किया गया? रिसेंटली विच आपके आपके कंट्री लॉन्च द आपके साइके मिशन, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। क्या ये भारत ने लॉन्च किया, आपके यूरोपीय एजेंसी ने लॉन्च किया, या आपके संयुक्त राज्य अमेरिका ने लॉन्च किया, या आपके चाइना ने लॉन्च किया है? तो साइके मिशन को याद रखना आपके किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो आप कहेंगे ये जो साइके मिशन है ये आपके संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इसके बारे में देखिए, ये क्षुद्र ग्रह पेटी में अवस्थित आपके साइके आपके ग्रह है। कौन सा ग्रह है? आपके क्षुद्र ग्रह पेटी। ये जो क्षुद्र ग्रह पेटी होती है ना, मंगल ग्रह है, मंगल और इधर होता है आपका बृहस्पति, बृहस्पति ग्रह, मंगल और आपका बृहस्पति ग्रह, इसके बीच की जो पेटी होती है ना, इसको आपके क्षुद्र ग्रह पेटी बोलते हैं, क्षुद्र ग्रह पेटी बोलते हैं। और मंगल से पहले वाला ग्रह कौन सा है, तो आप कहेंगे पृथ्वी है। और पृथ्वी से पहले वाला आपका कौन सा है, तो आप कहेंगे शुक्र है। और इससे पहले वाला कौन सा है, तो आप कहेंगे बुध ग्रह है। कौन सा? बुध ग्रह है। तो आपके ये जो चार ग्रह हैं, कौन सा? आपके आपके बुध ग्रह, शुक्र ग्रह, पृथ्वी ग्रह, मंगल ग्रह, इनको आपके पार्थिव ग्रह भी कहा जाता है, इनको आपके आंतरिक ग्रह भी कहा जाता है। मंगल ग्रह के बाद में आपका शनि आता है, शनि के बाद में अरुण आता है, फिर आपके वरुण आता है, उनको बाह्य ग्रह कहा जाता है। तो याद रखना, सबसे सूर्य के पास में आपका बुध है, फिर आपका शुक्र है, पृथ्वी है, फिर मंगल है, मंगल के बाद में आपके क्षुद्र ग्रह की पेटी आती है। ये प्रश्न पूछा गया कि क्षुद्र ग्रह की पेटी आईएएस में पूछा गया है कि आपके क्षुद्र ग्रह की पेटी अवस्थित है, ऑप्शन दे दिया था पृथ्वी और बृहस्पति, मंगल और बृहस्पति, शुक्र और आपके बृहस्पति, शनि और बृहस्पति के बीच में। तो आपको याद रखना है मंगल और बृहस्पति के मध्य आपके क्षुद्र ग्रह की पेटी है। तो साइके मिशन आपके किसका है? यूएसए का है। किसका है भाई? आपको याद रखना है कि साइके मिशन आपके यूएसए का मिशन है, तो इसको आपको याद रखना है। तो साइके मिशन के बारे में सारी जानकारी आपके सामने है, क्योंकि ये साइके वन उपग्रह है आपके क्षुद्र ग्रह पेटी के अंतर्गत, उसके लिए लॉन्च किया गया। आपके गगनयान मिशन, गगनयान मिशन आपके भारत का मिशन है। ये आपके क्या है, मानव को अंतरिक्ष में लेके जाएगा। अंतरिक्ष आपके क्या होता है कि आपके ये आपका धरातल है, इस धरातल से आपके 100 किलोमीटर ऊपर कितना, आप कहेंगे 100 किलोमीटर ऊपर आपके कर्मन रेखा है, कर्मन रेखा, इसके ऊपर आपके क्या माना जाता है, आप कहेंगे अंतरिक्ष माना जाता है। तो पांच छह लोग जाएंगे अंतरिक्ष के अंतर्गत आपके यात्रा करके आएंगे और क्या है वो आपका गगनयान मिशन होगा। तो आपके गगनयान मिशन छह लोगों को भेजने की हमारी क्या है इसके अंतर्गत तैयारी चल रही है। इसको हमने 2018 में बोला था कि लॉन्च कराएंगे, 20 में, 22 में, लेकिन अभी तक हम इसको लॉन्च नहीं कर पाए। फ्रांस और रूस के साथ में हम इसके क्या है इसको सहयोगी देशों के साथ में इस मिशन को सफल बनाना चाहते हैं।
और यदि यदि ये, यदि ये आपके गगनयान मिशन सफल हो जाता है तो हम अंतरिक्ष टूरिज्म की यात्रा भी आपसे करवाएंगे। तो इसमें पैसा लगेगा आपके उड़ान भरने के लिए। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा डिजाइन और विकसित ह्यूमनॉइड का क्या नाम है आपके? इसके अंतर्गत जो ह्यूमनॉइड है उसका क्या नाम है? क्या उसका नाम वायु मित्र है, या आपका भारत मित्र है, इंडिया मित्र है, या आपका व्योम मित्र है? क्यों इसका ऑप्शन आपके क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, क्योंकि आपके इंडिया मित्र भारत मित्र दिया है, वही चर्चा में रहा है आपके इंडिया है कि भारत है, कंफ्यूजन करने के लिए आपके ये दोनों ऑप्शन डाले थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपके व्योम मित्र हो जाएगा। कौन सा? आप कहेंगे व्योम मित्र हो जाएगा। तो व्योम मित्र के बारे में आपको याद रखना है। तो आप कहेंगे गगनयान की आपके मोदी जी ने घोषणा अगस्त 2018 के अंतर्गत की थी, 15 अगस्त को। इस मिशन को 2022 तक पूरा करने का हमारा क्या है लक्ष्य रखा गया था, लेकिन 2024 में ये पूरा होगा, इसको हमने लक्ष्य को आगे बढ़ाया। इसके लिए आपके 1000 करोड़ रुपए भी खर्च होंगे। इसका जो ह्यूमनाइड है उसका आपका नाम क्या रखा है? आप कहेंगे व्योम मित्र रखा है। किसका? व्योम मित्र रखा है। इसको याद रखना कि यह भारत का पहला मानव अंतरिक्ष कार्यक्रम है, मानव को हम भेजने का कार्यक्रम कर रहे हैं। इसमें आपके 400 किलोमीटर ऊपर की कक्षा के अंतर्गत 3 से 7 क्रू सदस्यों को अंतरिक्ष में 3 से 7 दिन तक आपके क्या है वहीं पे आपको बैठाएंगे, खाना वाना खिलाएंगे, देखेंगे। तो उसके लिए आपके क्या है इसको डिजाइन किया गया है। तो गगनयान मिशन के बारे में आपको चीज़ें याद रखनी है, अभी तक इसको लॉन्च नहीं किया गया है, तो ये सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए। व्योम मित्र को याद रखना, ये आपका ह्यूमनाइड है आपके गगनयान मिशन के तहत। ये लो आपका नया क्वेश्चन आपके चंद्रयान 3 के संबंध में कौन सा कथन आपका सत्य है? Which statement is true regarding Chandrayaan 3? आपके क्या है, आप कहेंगे 14 जुलाई 2023 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसको लॉन्च किया गया था। दूसरा आपके क्या है कि चंद्रयान 3 को आपके L V M M four द्वारा आपके लॉन्च किया गया। किसके द्वारा? L V M M four के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। क्या ऐसा है? तो आपके बारे में बताना है कि इसमें सही कूट क्या है, कौन से आप कहेंगे सही कूट कौन से हैं, इसके बारे में आपको बताना है। तो आपके क्या है, केवल एक है क्या, केवल दो है क्या, एक और दो है, ना तो एक ना ही दो। तो इसका आंसर आपके क्या हो जाएगा, आपके एक और दो दोनों हैं। तो आपके जो कौन सा मिशन है, आप कहेंगे चंद्रयान, चंद्रयान 3, आप कहेंगे भारत, भारत चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर, ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला, सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला प्रथम देश बन गया।
प्रथम देश आपके चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया तो आपके दक्षिणी ध्रुव के ऊपर आपके सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला आपके क्या है, उत्तरी ध्रुव पे तो आपके सब देश जा चुके हैं। आपके कौन कौन से? आपके रूस जा चुका है, अमेरिका जा चुका है, चाइना और भारत भी पहुँच चुका है। लेकिन आपके क्या है, दक्षिणी ध्रुव के ऊपर आपके सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला पहला देश बन गया है। इसको आपके लॉन्च व्हीकल, आपके मिसाइल, आपके मिशन थ्री के तहत आपके एम फोर है, इसके द्वारा इसको लॉन्च किया गया। L V M three M four के द्वारा आपके इसको लॉन्च किया गया है, इसको याद रखना है। चौदह जुलाई को लॉन्च किया गया है, इसको भी याद रखना आपके। 2023 इसको लॉन्च किया गया है। साथ ही इसके अंतर्गत आपका क्या है, आपके ऑर्बिटर नहीं भेजा गया था। लैंडर और रोवर के नाम याद रखना भाई। लैंडर का नाम तो आपकी विक्रम है और रोवर का नाम क्या है, आप कहेंगे प्रज्ञान। रोवर का नाम क्या है, आपके प्रज्ञान है। और राजस्थान के आपके नागौर की सविता खोकर है, सविता खोकर भी आपके चंद्रयान थ्री टीम के अंतर्गत शामिल थी। किसके अंतर्गत? आप कहेंगे चंद्रयान थ्री टीम के अंतर्गत आपके शामिल थी। तो कौन? सविता चौधरी को याद रखना, ये आपके नागौर की थी, ये भी आपके चंद्रयान थ्री के अंतर्गत शामिल थी, इसको याद रखना है। तो भारत का तीसरा चंद्र मिशन है। इससे पहले भारत दो मिशन और लॉन्च कर चुका है। सॉफ्ट लैंडिंग का ये दूसरा प्रयास है। पहला प्रयास हमने चंद्रयान टू से किया था, उसमें हम सफल नहीं हो पाए हैं। कब आपके चंद्रयान थ्री आपके चौदह जुलाई 2023 को दो बज के पैंतीस मिनट पे श्रीहरिकोटा सतीश धवन से आपके उड़ान भरी थी। इसमें आपके क्या है, एक स्वदेशी लैंडर मॉड्यूल है, एक आपके प्रोपलेशन मॉड्यूल है, एक आपके रोवर शामिल है, जिसका उद्देश्य क्या है, अंतर्ग्रह मिशनों के लिए आवश्यक तकनीकों को आपके विकसित करना, लॉन्च करने के लिए आपके L V M three M four का लॉन्चर का आपके सफलतापूर्ण आपके क्या है उपयोग किया था। इसको देखिएगा, ये आपके देखो चंद्रयान टू के बारे में है। तो चंद्रयान टू को आपके लॉन्च किया गया था आपके 22 जुलाई को, 22 जुलाई 2020 के अंतर्गत आपका लॉन्च किया गया था। 22 जुलाई को आपके लॉन्च किया गया था। फिर आपके L V M mark three से लॉन्च किया गया था, इसको भी याद रखना है। फिर आपके क्या चंद्रयान टू को लॉन्च किया गया और आपके चंद्रयान थ्री है, इस चंद्रयान थ्री को आपके एल वी एम आपके L V M three M four से आपके लॉन्च किया गया, इसके बारे में याद रखना है। इसके बारे में आपके क्या करना है, इनको याद रखना है। और चंद्रयान आपका फर्स्ट है, उसको आपके चंद्रयान फर्स्ट को आपके पी एस एल वी से भेजा गया था।
इसको याद रख लेना, हाल ही में एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर कंपनी है, उसको कहाँ पे स्थापित किया गया है? एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर फैक्ट्री है, इसको आपके क्या अमेठी उत्तर प्रदेश, तुमकुर कर्नाटक, जामताड़ा झारखंड, सिवनी आपके मध्य प्रदेश। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि तुमकुर कर्नाटक के अंतर्गत एशिया की सबसे बड़ी आपके हेलीकॉप्टर फैक्ट्री है, इसको आपके स्थापित किया गया। एशिया की सबसे बड़ी आपके हेलीकॉप्टर फैक्ट्री है, इसको आपके क्या है, आप कहेंगे स्थापित किया गया है, इसको याद रखना है। ये देखिए, निम्नलिखित में से सम्मिलित नहीं है, आर एस 2016 के अंतर, आर एस दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह वाला प्री हुआ था, वहां पे ऐसा प्रश्न पूछा था, तो हमने ऐसा ही प्रश्न आपके लिए लेके आ गए और सारे के सारे इसके अंतर्गत आपके क्या है, आपके मिशन है और प्रक्षेपण यान है, वो आज तक का लेटेस्ट है, वहां तक लेके आ गए हैं। क्या आपके ईओस, आपके अर्थ ऑर्बिटर आपके क्या है, इसका क्या P S L V C forty, आपके C forty seven, Amazonia first आपके P S L V C fifty one, आपके एन वी एस आपके P S L V F twelve, आपके ई ओ एस थ्री आपके P S L V C fifty के द्वारा भेजा गया। तो निम्नलिखित में से आपका कौन सा मिशन किस प्रक्षेपण यान से सम्मिलित नहीं है, उसका आंसर देना है। तो आपका आंसर हो जाएगा इसके अंतर्गत आपका डी आंसर हो जाएगा। कौन सा आंसर हो जाएगा? तो आप कहेंगे इसका आपके डी आंसर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा डी? आपके जो ई ओ एस थ्री है आपका कौन सा, आप कहेंगे जो ई ओ एस थ्री है वो आपके जी एस एल वी से भेजा गया। किससे? आप कहेंगे इसको G S L V F ten से भेजा गया था। किससे? तो G S L V F ten के द्वारा भेजा गया। तो इसका आंसर आपका क्या हो गया, डी हो गया कि आपके बाकी वाला सही है। ई ओ एस थ्री को आपके P S L V C fifty four से भेजा गया, अमेजोनिया को आपके पी एस एल वी सी आपके फिफ्टी वन को भेजा गया, आपके एन वी एस आपके जीरो वन आपके P S L V F twelve से भेजा गया, लेकिन आपके पी एस एल वी आपके सी फिफ्टीन से नहीं भेजा गया ई ओ एस थ्री को, इसको आपके G S L V F ten से भेजा गया। अब देखिए ये सारे के सारे आपके क्या है, डेट भी हमने लगा दी कि किस दिन आपके लॉन्च किया गया है। तो आपके देखिए सबसे पहला आता है P S L V C fifty six, आपके क्या है, डिसार मिशन है। कौन सा है? डिसार, डी डिसार मिशन, इसको याद रखना है। और अब तो नया आ गया P S L V C fifty seven, इससे लॉन्च किया गया, आप कहेंगे Aditya, Aditya L one, Aditya L one को आपके P S L V C fifty seven से लॉन्च किया गया है। इस पीडीएफ को आप, आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, उस पीडीएफ को आपको रट लेना है, यहाँ से पक्के प्रश्न मिलेंगे आपको, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं, क्योंकि इन प्रश्नों का पैटर्न आपके rpsc के पैटर्न पे आधारित है। हार्ड प्रश्न बनाना नहीं है, क्योंकि आपको क्या है, प्रश्न मिलाना है पेपर के अंतर्गत, उस दृष्टिकोण से इसको तैयार किया गया है। तो आपके P S L V C, C आपके 57, आप कहेंगे आदित्य एल वन से, डिसार से कौन सा है, तो आप कहेंगे डिसार से आपके P S L V C fifty six है, आपका P S L V C fifty five आपके टेली, आपके टेल ईओस टू मिशन है, आपके सी फिफ्टी फोर से आपके ईओस सिक्स मिशन है, आपके P S L V fifty फी, आपके सी फिफ्टी थ्री से आपके डी एस D S E O mission है, P S L V C fifty two आपके ई ओ फोर मिशन है, आपके P S L V fifty one ये आपके कौन सा है, अमेजोनिया फर्स्ट है, P S L V C fifty आपके C M S zero one है, आपके P S L V forty nine आपके ई ओ फर्स्ट है, आप कहेंगे फोर्टी एट आपका किससे है, तो आप कहेंगे I R S A T इससे संबंधित है। और आपके कार्टोसेट थ्री से कौन सा मिशन है, तो आप कहेंगे कार्टोसेट से आपके फोर्टी सेवन है। कौन सा है भाई, आपके फोर्टी सेवन है। तो इनको याद रखिएगा, आपके कौन सा है, कार्टोसेट से आपके P S L V C forty seven है। अब देखिए इसके अंतर्गत और कौन सा है, आपके N V S zero one कौन सा है, आपके N V S zero one आप कहेंगे नोवेन उपग्रह है, इसको आपके किससे भेजा गया, P S L V F twelve से, पी एस एल वी आपका एफ ट्वेल्व है, इससे भेजा गया था। एल वी एम थ्री है, इसको आपके वन वेव के आपके छत्तीस उपग्रह भेजे गए। कब? वन वेव के आपके छत्तीस उपग्रह भेजे गए हैं। इस पे भी आपको प्रश्न मिलेगा, वन वेव के ऊपर आपको प्रश्न मिलेगा। आपके क्या है, S S L V D two है, इसके आपके तीन उपग्रह छोड़े गए थे इससे। फिर आपके क्या ई ओ एस सिक्स है, तो ई ओ एस सिक्स आपके P S L V C fifty four है। फिर आपके क्या वन वेब आपके इंडिया फर्स्ट है, ये आपके क्या है, आपके एल वी एम थ्री से तो आपके वन वेब के छत्तीस उपग्रह भेजे गए थे, लेकिन आपके वन वेब से आपके टोटल बहत्तर उपग्रह भेजने थे। कितने? बहत्तर। उसमें से आपके one web India programme first था, वो आपके दो हज़ार बाईस के अंतर्गत लॉन्च हुआ, इसको आपके L V M three M two से भेजा गया था, और दूसरा वाला था आपके एल वी एम थ्री से भेजा गया। किससे? एल वी एम थ्री से भेजा गया है। D E D S E O mission को आपके P S L V C thirty से आपके सी थ्री से भेजा गया। जी सेट आपके ट्वेंटी फोर आपके इससे भेजा गया था। जी सेट आपको इन सारों को देख लेना, जी सेट आपके जीरो फोर आपके P S L V C fifty two से भेजा गया। अमेजोनिया फर्स्ट है आपके किससे भेजा गया, तो आप कहेंगे अमेजोनिया आपके फिफ्टी वन से भेजा गया, पी एस एल वी आपके फिफ्टी वन से भेजा गया था। और आपके G S L V F ten है, इससे आपके कौन सा ई ओ एस थ्री भेजा गया, जो कि आपके असफल रहा था। यही आपके क्वेश्चन का क्या था, आंसर था। ये आपके क्वेश्चन का क्या था, आपको आंसर है। इन सारणी को याद कर लेना। ड्रोन के लिए भारत का पहला ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम लॉन्च किसने किया है? आपके ड्रोन है, इस ड्रोन का भारत का पहला ट्रैफिक मैनेजमेंट आपके आपके मैनेजमेंट सिस्टम लॉन्च आप कहेंगे स्काई एयर ने लॉन्च किया। किसने? आप कहेंगे स्काई एयर ने लॉन्च किया है, इसके बारे में याद रखना है। तो आपके देखो, देश का पहला drone air traffic management system sky UTM आपके कौन सा है? आप कहेंगे स्काई यूटीएम है।
इसका अनावरण किया गया। इसका विकास किसके द्वारा किया गया? तो आप कहेंगे स्काई एयर के द्वारा किया गया। स्काई एयर के बारे में याद रखना, स्काई यूटीएम है आपके पहला ड्रोन एयर आपके ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम है, तो इसको आपका, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए कि भारत का पहला मानव ड्रोन यानी मानव को आपके ऐसा कौन सा ड्रोन है जो मानव को आपको ले जा सकता है 130 किलोग्राम के तहत, तो आप कहेंगे वरुणा। कौन सा था? वरुणा था, याद रखना वरुणा को भी, वरुणा पढ़ के आए हम पीछे, इसको भी याद रखना आपको। इसका यूटीएम एक क्लाउड आधारित traffic air traffic management system है जो मानव युक्त विमानन हवाई क्षेत्र के साथ मानव रहित एयर ट्रैफिक को एकीकृत इंटीग्रेटेड करता है। क्या है आपके मानव युक्त विमानन विमानन हवाई क्षेत्र है उसके साथ आपके मानव रहित एयर ट्रैफिक है उसको आपके क्या इंटीग्रेटेड करता है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है कौन सा है, तो आप कहेंगे स्काई एयर है। कौन सा? स्काई एयर है। और इसका यूटीएम, इसका यूटीएम तो नाम है और स्काई एयर के द्वारा इसको विकसित किया गया है। इसको देखिए, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के संदर्भ में हाल ही में खबरों में रहा भुवन। भुवन क्या है आपको बताना है। What is Bhuvan which was in news recently in the context of space technology. तो आपके भुवन क्या है इसके बारे में बताना है। क्या भारत में दूरस्थ शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए इसरो द्वारा लॉन्च किया गया एक छोटा सा उपग्रह है? तो ये तो आपके कलाम उपग्रह आ जाएगा, तो पहला वाला ऑप्शन ठीक नहीं है। चंद्रयान द्वितीय के लिए अगले चंद्रमा यानी प्रभाव क्षेत्र की जांच के लिए दिया गया नाम है, तो ये भी आपका ठीक नहीं है। तीसरा क्या है कि भारत की थ्री डी इमेजिंग क्षमताओं के साथ इसरो का एक जियो पोर्टल है, तो यही ऑप्शन आपका क्या है, भुवन से संबंधित ठीक है। किससे संबंधित? भुवन से संबंधित ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, भुवन का थ्री डी इमेजिंग क्षमताओं का ये विकास करेगा, ये इसरो का आपके क्या है, एक जियो पोर्टल है। कौन? भुवन। इसके बारे में याद रखना है, भुवन के बारे में। तो भुवन भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो के द्वारा निर्मित एक सॉफ्टवेयर है। क्या है? सॉफ्टवेयर है जिसे भारत देश के भूभागों का त्रिविमीय यानी थ्री डी चित्रों के रूप में अंतर्जाल के रूप में देखा जा सकता है। हर चीज आपके थ्री डी के अंतर्गत देखी जा सकती है। किसके द्वारा? तो आप कहेंगे भू, आपके भुवन के द्वारा। भुवन एक सॉफ्टवेयर है। भुवन एक क्या है? आप कहेंगे सॉफ्टवेयर है। किसका है? इसरो का है। किसका है भाई? आप कहेंगे इसरो का आपका एक सॉफ्टवेयर है भुवन। इसके बारे में आपको याद रखना है। तो भुवन के बारे में आपको याद रखना है कि भुवन आपके क्या है, एक सॉफ्टवेयर है इसरो का, जो आपके भारत के अंतर्गत जितने भी भूभाग है वहां पे त्रिविमीय चित्रों के अंतर्जाल के रूप में देखा जा सकता है। तो इसको आपको क्या करना है, याद करना है। यह आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, इनके बारे में आपको सारी चीजें याद होनी चाहिए। स्काई रूट एरो स्पेस, यह भारत की आपके क्या है, निजी कंपनी है, यानी एरो स्पेस के अंतर्गत आपके क्या है, निजी कंपनी है जिसका नाम है स्काई रूट एरो स्पेस के द्वारा भारत का पहला निजी विकसित रॉकेट का क्या नाम है? आपके पहला निजी विकसित आपका जो रॉकेट है इसका क्या नाम है? क्या इसका नाम कलाम एम है या विक्रम एम है, कलाम एस है या विक्रम एस है? A option, B option, C option और आपके डी ऑप्शन। तो आपके क्या है कि स्काई रूट एरो स्पेस के द्वारा भारत का पहला निजी विकसित रॉकेट का क्या नाम है? जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए, इसका क्या नाम होने वाला है? तो आप कहेंगे विक्रम एस के नाम पे। आपके विक्रम साराभाई आपके भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान के जनक हैं। आप कहेंगे भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान के जनक विक्रम साराभाई, और इन्हीं के नाम पे आपके कौन सी, आप कहेंगे स्काई रूट आपका एरो स्पेस है। स्काई रूट ये आपकी निजी कंपनी है भारत में, निजी कंपनी है। तो आपके पहला निजी उपग्रह है उसका क्या नाम है आपका? तो आप कहेंगे विक्रम एस है। विक्रम एस एस, एस का मतलब सैटेलाइट है ना, विक्रम सैटेलाइट। तो इसको आपको याद रखना है। आपके क्या है, प्रौद्योगिकी स्टार्टअप के पहले निजी तौर पे विकसित आपके रॉकेट विक्रम एस को प्रारंभ मिशन के तहत, कौन सा मिशन था? आप कहेंगे प्रारंभ मिशन के तहत आपके अंतरिक्ष में भेजा और इतिहास रच दिया। स्काई रूट एरो स्पेस को याद रखना है, किसको? आपके स्काई, आपके स्काई रूट एरो स्पेस के बारे में। फिर आपके क्या है, लघु उपग्रह प्रक्षेपण यान आपके S S L V D two के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और आपके सही कूट के बारे में बताना है। किसके बारे में बताना है? तो आपके इसके बारे में जो सही कूट है उसके बारे में आपको बताना है। तो इसका आपके क्या हो जाएगा कि अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के संबंध में आपके इसकी लंबाई किसकी, आपके आप कहेंगे S S L V D two है, इसकी लंबाई आपके क्या है, चौंतीस मीटर और चौड़ाई दो मीटर है। ये करीबन 120 टन वजन लेके उड़ सकता है। इसरो का सबसे छोटा नया रॉकेट है, इसरो का सबसे छोटा नया रॉकेट है। ये लॉन्च ऑन डिमांड की तकनीक पे काम करता है, यानी डिमांड आई और हाथों हाथ बनाया और ये काम करेगा। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? आप कहेंगे इसका आंसर आपके डी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा भाई? आपके डी हो जाएगा। तो इसको आपको याद रखना है।
फिर आपके देखो ये आपके वन वन वेब आ गया, तो आप कहेंगे one web India two mission के संबंध में कौन सा कथन आपका सही है? One web India two mission के संबंध में आपके कौन सा कथन ठीक है? तो आपके 26 मार्च 2023 को इसरो ने वन वेब इंडिया टू के 36 मिशन, देखो हमें टोटल भेजने थे बहत्तर, तो वन वेब इंडिया फर्स्ट था, वन वेब आपके यूके की कंपनी है, वन वेब इंडिया फर्स्ट था, जीरो वन था, इसके तहत हमने बत्तीस भेज दिए थे, यानी छत्तीस भेज दिए थे और छत्तीस उपग्रह पीछे रह गए थे, तो उसको हमने किसके द्वारा भेजा? तो आप कहेंगे वन वेब इंडिया टू के माध्यम से। तो पहला स्टेटमेंट भी आपके क्या है, आप कहेंगे राइट है। दूसरा, इन उपग्रहों को लॉन्च आपके किसके द्वारा, आप कहेंगे एल वी एम थ्री के द्वारा लॉन्च किया गया, तो ये भी स्टेटमेंट आपके क्या है, सही है। और इन उपग्रहों को आपके सत्तासी पॉइंट चार डिग्री के झुकाव के साथ 450 किलोमीटर की गोलाकार कक्षा में स्थापित किया गया है, यानी सत्तासी पॉइंट चार डिग्री के झुकाव के साथ आपके साढ़े चार सौ किलोमीटर की जो गोलाकार कक्षा है वहां पे इसको स्थापित किया गया है। तो ये आपके ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट वन वेब इंडिया आपके टू है, छब्बीस मार्च को ही था 2023 में, करंट का क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। अब इसके बारे में आपके कौन सी जानकारी है इसको देखिएगा। अब देखिए कि हाल ही में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा one web India two mission को आपके एल वी एम थ्री से लॉन्च किया गया। इसके तहत आपके कितने उपग्रह, तो आप कहेंगे छत्तीस उपग्रहों को आपके आपके एल ई ओ के अंतर्गत लो अर्थ ऑर्बिटर है वहां पे आपके स्थापित किया गया है। वन वेब आपका एक वैश्विक संचार नेटवर्क है जिसका उद्देश्य दुनिया भर में आपके ब्रॉडबैंड उपग्रहों को, ये भी ये भी दिया जा सकता है कि वन वेब एक आपका क्या है, वैश्विक संचार नेटवर्क है जिसका उद्देश्य क्या है, आपके दुनिया भर के अंतर्गत आपके ब्रॉडबैंड उपग्रह इंटरनेट को आपके क्या करना है, प्रदान करना है। आपके एन आपके न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड आपके इसरो की एक नई वाणिज्यिक शाखा है, इसने आपके कितने वन वेब के साथ बहत्तर उपग्रहों को छोड़ने का आपके ये आपके क्या है, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड आपके वाणिज्यिक कंपनी है। जैसे आपके एंट्रिक्स एक वाणिज्यिक कंपनी थी, क्या सी आप कहेंगे एंट्रिक्स, एंट्रिक्स किसकी थी, आप कहेंगे एंट्रिक्स आपके इसरो की आपके पहली वाणिज्यिक कंपनी थी, उन्नीस सौ नब्बे के स्थापित किया गया और दो हज़ार बीस के अंतर्गत आपके न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड भी दूसरी शाखा है, तो इसके साथ अनुबंध किया। इस अनुबंध के तहत आपके छत्तीस संचार उपग्रहों को one web India mission one जो कि आपके दो हज़ार बाईस में लॉन्च किया गया था, इसको भी आपके एल वी एम थ्री से लॉन्च किया गया, तो इसको बारे में याद रखना किसके, वन वेब इंडिया टू के बारे में।
प्रक्षेपण यान आपके L V M three G S L V M K three rocket को भारत का सबसे भारी प्रक्षेपण यान माना जाता है। इससे पहले आपके G S L V M K three के नाम से जाना जाता था। L V M three ISRO द्वारा विकसित तीन चरणों वाला, ये भी पूछा जा सकता है। इसरो का एल वी एम थ्री आपके क्या है, इसरो द्वारा विकसित आपके तीन चरणों वाला आपके क्या है, आपके भारी लिफ्ट प्रक्षेपण यान है। इसमें आपके ठोस ईंधन जलाने में मदद करने वाले दो ठोस आपके स्टेप ऑन मोटर आपके लगे हुए हैं। कौन सा स्टेप ऑन मोटर लगे हुए हैं, तो इसके बारे में आपकी सारी जानकारी इसमें दे रखी है, इसको देख लेना है आपको। अंतरिक्ष कंपनी आपके इन स्पेस ने स्टार्टअप के लिए स्पेस डिजाइन लैब का उद्घाटन हाल ही में कहां पे किया है? लगा लेना भाई, इसको भी इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जा सकता है आपके। इस प्रश्न को आपके क्या है पूछा जा सकता है। आपके अंतरिक्ष कंपनी इन स्पेस ने आपके स्टार्टअप के, देखो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड की भी स्थापना की गई थी और इन स्पेस है इसको भी आपके क्या है भारत सरकार ने स्थापित किया है। तो ये आपके कहाँ पे बनाया जा रहा है, तो आप कहेंगे अहमदाबाद के अंतर्गत। कहाँ पे? आप कहेंगे अहमदाबाद के अंतर्गत आपके स्पेस टेक्नोलॉजी से संबंधित जो भी स्टार्टअप है उन स्टार्टअप के लिए आपके स्पेस डिजाइन लैब की जो स्थापना की जा रही है वो आपके अहमदाबाद के अंतर्गत की जा रही है। कहाँ पे? आपका आंसर हो जाएगा कि अहमदाबाद के अंतर्गत की जा रही है। अंतरिक्ष कंपनी इन स्पेस ने अहमदाबाद में स्टार्टअप के लिए स्पेस डिजाइन लैब का आपके क्या किया गया है, स्पेस डिजाइन लैब का आपके उद्घाटन किया है। तो इसके बारे में देख लेना है। इन स्पेस का आपका मुख्यालय कहाँ पे है, आप कहेंगे अहमदाबाद में है। वर्तमान में आपके इसके अध्यक्ष कौन है, किसके इन स्पेस के आपके अध्यक्ष कौन है, तो आप कहेंगे पवन कुमार गोयंका है। और इसरो के अध्यक्ष कौन है, तो एस सोमनाथ है। इसरो के अध्यक्ष आपके एस सोमनाथ है। और आपके इसके अध्यक्ष कौन है, तो आप कहेंगे इन स्पेस के अध्यक्ष आपके कौन है, तो पवन कुमार गोयंका। इसका हेडक्वार्टर अहमदाबाद में, इसलिए लैब भी कहाँ पे बना दी इन्होंने, अपने ही वहां पे ही बना दी। कहाँ पे? अहमदाबाद के अंतर्गत ही आपके इस लैब को बना दिया गया है। क्या बना दिया गया है, तो आप कहेंगे लैब को बना दिया गया है। देखो राष्ट्रीय सुदूर संवेदन संस्थान कहाँ पर अवस्थित है, यानी where is the National Institute of Remote Sensing आपके लोकेटेड, क्या देहरादून में है, बेंगलोर में है, त्रिवेंद्र में है या आपके हैदराबाद के अंतर्गत है? आपका कौन सा है, आपके नेशनल वाला क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपके नेशनल वाला कहाँ पे है, तो इसके बारे में आपको बता देना है कि ये हैदराबाद के अंतर्गत है। आपको देखो छोटी सी चीज है, यहाँ पे एक शब्द है आपके राष्ट्रीय सुदूर संवेदन संस्थान, तो इसका आंसर आपका हैदराबाद होगा। दूसरा प्रश्न आता है, भारतीय सुदूर संवेदन संस्थान, इसका आंसर आपके क्या आता है? देहरादून आता है। ये आपके तेलंगाना में है, देहरादून आपके उत्तराखंड में है। और ऐसा ही आपके क्या है, इसका आपके राष्ट्रीय सुदूर संवेदन संस्थान है, उसी प्रकार से आपके राजस्थान के अंतर्गत इसका एप्लीकेशन सेंटर है वो जोधपुर में है। कहाँ पे है? आप कहेंगे जोधपुर में है, तो वहां से प्रश्न पूछा था। जोधपुर वाला प्रश्न आर एस 2021 था, वहां पे प्रश्न आया क्योंकि इकोनॉमिक सर्वे के अंतर्गत आपका दे रखा है, तो इकोनॉमिक सर्वे में दे रखा है, तो याद रखिएगा इसको। राजस्थान राज्य सुदूर संवेदन अनुप्रयोग केंद्र आपके कहाँ पर अवस्थित है? क्या जयपुर में है, जोधपुर में है, अजमेर कोटा के अंतर्गत? तो इसका आंसर आपके क्या हो जाएगा? आप कहेंगे जोधपुर के अंतर्गत है। कौन सा आपका इस आपके state remote satellite application centre, ये आपके कहाँ पे है? जोधपुर के अंतर्गत है। इकोनॉमिक सर्वे में दे रखा है, ये पूछा था आपके RAS PRE 2021 में, 2021 वाला पेपर था, 27 अक्टूबर को यहाँ से प्रश्न पूछा था। और जो ये पिछला प्रश्न है यहाँ पे आपके क्या है कि जब मिलान वाला पूछा जाएगा, आपसे मिलान वाला पूछा जाएगा तो आप कहेंगे इसमें आपके क्या है कि राष्ट्रीय सुदूर संवेदन संस्थान आपका हैदराबाद है आपका, और जो भारतीय देखो शब्द है यहाँ पे आपके क्या है राष्ट्रीय है, और यहाँ पे आपके क्या है भारतीय है। जहाँ पे भारतीय आए वहां देहरादून करके आना है, देहरादून। और एक हैदराबाद के अंतर्गत आपके क्या है, आप कहेंगे राष्ट्रीय कृदन अनुसंधान संस्थान, अनुसंधान केंद्र। ये आपका जो कृदन होता है ना, इसका मतलब होता है मोटा अनाज। क्या होता है? आप कहेंगे मोटा अनाज। तो इसका सेंटर कहाँ पे है? ये भी आपके केंद्र हैदराबाद में है, हैदराबाद के अंतर्गत है। और इसी का आपके एप्लीकेशन सेंटर कहाँ पे? जोधपुर में है। उसी प्रकार से आपके, आपके क्या कहेंगे मोटे अनाज का अनुसंधान केंद्र, मोटा अनाज का अनाज का क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र, क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र गुड्डा मालानी, कहाँ पे है आपके? गुड्डा मालानी बाड़मेर में। इसको याद रखना, कहाँ पे भाई? गुड्डा मालानी आपके बाड़मेर के अंतर्गत है, इसको आपके याद रखना है।
इस प्रश्न को देखिएगा आपके क्या है कि आपके अग्नि फाइव, आपके अग्नि अग्नि फाइव आपके फोर मिसाइल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पे आपको क्या करना है, विचार करना है। ये सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है। ये केवल तरल आपके तरल प्रणोदक द्वारा संचालित होती है। ये लगभग आपके साढ़े सात हजार किलोमीटर दूरी तक जाती है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनिए। तो आपके ये दोनों स्टेटमेंट आपके क्या है, रॉन्ग है। पहला स्टेटमेंट ही आपके इसके अंतर्गत क्या है, आप कहेंगे राइट है। तो इसके बारे में देखो सारी जानकारी आपके अग्नि फाइव आपके एकीकृत निर्देशित मिसाइल कार्यक्रम के तहत आपके विकसित सतह से सतह में मार करने वाली आपके क्या है, उन्नत बैलिस्टिक मिसाइल है। याद रखना ये बैलिस्टिक मिसाइल है, ना कि क्रूज मिसाइल है। बैलिस्टिक मिसाइल आपके इस प्रकार से, यानी ये है पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है ना, इससे संचालित होती बैलिस्टिक। शुरुआत में इसको क्या है कि आपके थ्रस्ट देने के लिए आपके क्या है, ईंधन का यूज किया जाता है। क्रूज मिसाइल आपके पूरा ईंधन के ऊपर संचालित होती है। क्रूज मिसाइल आपके छुपके ज्यादा चलती है, यानी आसानी से पकड़ में नहीं आती है। ये दागो और भूल जाओ मिसाइल है। कौन सी दागो और भूल जाओ मिसाइल है? इसे इंटरसेप्टर मिसाइल के बिना रोका नहीं जा सकता। ये मिसाइल आपके 5000 किलोमीटर, अग्नि फाइव मिसाइल आपके कौन से हैं, आप कहेंगे ये 5000 किलोमीटर की सीमा से परे लक्ष्य को आपके भेदने की क्या रखती है, आप कहेंगे क्षमता रखती है। कौन से भेदने की आपके क्षमता रखती है। ये भारत की आत्मरक्षा प्रणालियों के लिए महत्वपूर्ण है। भारत की आपके आत्मरक्षा प्रणालियां हैं उसके लिए आपके क्या है, महत्वपूर्ण है। तो अग्नि फाइव के बारे में सत्य से सत्ता उन्नत बैलिस्टिक मिसाइल है, 5000 किलोमीटर है और आपके याद रखना है इसको। अग्नि प्राइम मिसाइल क्या है, तो आपके अग्नि प्राइम मिसाइल के बारे में आपको क्या है, इसके बारे में बताना है कि भाई अग्नि प्राइम मिसाइल कौन सी है। तो आप कहेंगे पहला ऑप्शन है कि ये 1000 से 2000, अग्नि प्राइम के बारे में क्या है कि ये 1000 से 2000 किलोमीटर रेंज क्षमता वाली एक कनस्त्रीकृत आपके सतह से सतह पर आपके मार करने वाली आपके बैलिस्टिक मिसाइल है। तो पहला statement is right. Agni prime दो चरणों वाली कनस्त्रीकृत ठोस प्रणाली आपके प्रणोदक बैलिस्टिक मिसाइल है जिसमें आपके अतिरिक्त दोहरी नेविगेशन और मार्गदर्शक प्रणालियां हैं। तो ये स्टेटमेंट भी इसका क्या है, राइट है। तीसरा क्या है कि डीआरडीओ ने प्रथम बार जून 2021 में नई पीढ़ी की परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम का सफलतापूर्ण परीक्षण किया है। ये आपके परमाणु सक्षम आपके बैलिस्टिक मिसाइल है, तो आप कहेंगे ये भी स्टेटमेंट इसका क्या है, राइट है। तो उपरोक्त आपके सभी सही है, लेकिन यहाँ पे पूछा था सही नहीं है, यहाँ क्या पूछा सही नहीं है, लेकिन ऑप्शन में क्या दे दिया, उपरोक्त सभी सही है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका आंसर आपका डी हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा भाई, आप कहेंगे डी इसका आंसर हो जाएगा। तो आपके ये दो चरणों वाली आपके कनस्त्रीकृत मिसाइल है, कैसी मिसाइल है, तो आप कहेंगे बैलिस्टिक मिसाइल है।
बैलिस्टिक मिसाइल है, एकीकृत निर्देशित मिसाइल कार्यक्रम के तहत आपके विकसित अग्नि श्रृंखला की मिसाइलों का ये आपके नवीनतम और आपके कौन सा छठा संस्करण है। और ये आपके 1000 से 2000 किलोमीटर, वो कितनी? 5000, पांचवी आपके 5000, ये आपके 1000 से 2000 किलोमीटर तक ही है। ये आपके परमाणु आयुध को ले जाने में भी क्या है, आप कहेंगे सक्षम है। परमाणु आयुध को ले जाने में भी आपके सक्षम मिसाइल है, कौन सा? अग्नि प्राइम मिसाइल। तो याद रखना इसके बारे में। देखो अग्नि वन आपके 700 से 800 किलोमीटर, अग्नि टू 2000 किलोमीटर, अग्नि थ्री 2500 किलोमीटर, अग्नि फाइव, अग्नि फोर आपके 3500 किलोमीटर और अग्नि फाइव आपके कितनी है तो आप कहेंगे 5000 किलोमीटर। अग्नि फाइव कितनी है? 5000 किलोमीटर है। और आपके प्राइम है तो ये आपके कौन सी है, आप कहेंगे कनस्त्रीकृत प्रणाली पे आधारित है, 1000 से 2000 किलोमीटर के मध्य। हाल ही में इंडोनेशिया के बहुपक्षीय नौसैनिक अभियान कोमोडो में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया था? यानी आपके भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? आईएनएस सीकर ने किया था, आईएनएस सतपुड़ा ने, आईएनएस करंज ने या आईएनएस वगीर ने किया था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि आईएनएस सतपुड़ा है वो आपके कहाँ पे, कोमोडो आपके युद्धाभ्यास था, नौनी नौसेना का युद्धाभ्यास इंडोनेशिया में हुआ, उसमें आपके भारत का प्रतिनिधित्व किया था। तो आपको याद रखना है कि कोमोडो अभ्यास में भारतीय नौसेना का आईएनएस सतपुड़ा कहाँ पे, इंडोनेशिया के अंतर्गत गया था। इतना ही याद रखना है आपके कौन सा, इंडोनेशिया के अंतर्गत सतपुड़ा। ये किस श्रेणी का है तो आप कहेंगे शिवालिक श्रेणी का है। कौन सी श्रेणी का? आपके शिवालिक श्रेणी का आपके फ्रिगेट है जो आपके मुंबई के अंतर्गत बनाया गया था। इसको कहाँ पे बनाया गया? आप कहेंगे मंजगांव डॉक यार्ड के अंतर्गत। आप कहेंगे सर्वेक्षण वेसल्स प्रोजेक्ट का भारतीय नौसेना द्वारा चौथा युद्ध युद्धपोत हाल ही में लॉन्च किया गया था, उसका क्या नाम है? क्या निर्देशक है, संशोधक है, संधायक है या ईशक है? क्या आपके ईशक है, संधायक है, संशोधक है या निर्देशक है? तो इसके बारे में आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा कि संधायक है। कौन सा? आप कहेंगे सर्वेक्षण वेसल प्रोजेक्ट है। सर्वेक्षण वेसल प्रोजेक्ट के तहत इसको लॉन्च किया गया था। क्या नाम है आपका? संधायक नाम है। याद रखना भाई, संधायक नाम। ये सारे करंट के करंट के क्वेश्चन है, इनको देख लेना है, यहाँ से प्रश्न पक्का आएगा। संधायक आपके नाम है कौन सा? सर्वेक्षण वेसल्स। तो आपके भारतीय नौसेना के लिए एल और टी जी आर एस ई द्वारा बनाए गए सर्वेक्षण वेसल के आपके एस एल वी आपके चार में से कौन सा है? संदोर संशोधक है, जो कि आपके चेन्नई के अंतर्गत आपके लॉन्च किया गया है। कहाँ पे? चेन्नई के अंतर्गत आपके इसको लॉन्च किया गया है। आप देखो ये आपके I R N S से संबंधित है। किससे संबंधित है? तो आप कहेंगे I R N S S से संबंधित है। आपके भारतीय क्षेत्रीय navigation satellite system I R N S S के संदर्भ में आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट आपके क्या है, सही है। पहला क्या है आपके I R N S S तीन उपग्रह भू स्तर कक्षाओं में और चार उपग्रह भूतुल्यकालिक कक्षाओं के अंतर्गत है। दूसरा क्या है, ये पूरे भारत और इसकी सीमाओं से परे आपके 5500 वर्ग किलोमीटर को कवर करता है। क्या ऐसा है क्या? भारत के पास 2019 के मध्य तक पूर्ण वैश्विक कवरेज के साथ अपना सौ, देखो प्रश्न को आपको इसी के अंतर्गत आपका क्या आंसर छिपा हुआ है। आपके क्या है, भारतीय क्षेत्रीय शब्द कौन सा है? आप कहेंगे क्षेत्रीय आपका नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है। जब क्षेत्रीय होगा तो पूरा वैश्विक कवरेज कैसे कर लेगा? तो अभी आपके पास में आपके उपग्रह कितने हैं? आप कहेंगे आठ उपग्रहों को हमने लॉन्च किया। इसके अंतर्गत आपके कितने उपग्रह हैं? आप कहेंगे आठ उपग्रह हैं, इसको आपके लॉन्च किया गया था। कितने उपग्रहों को? आपके आठ उपग्रहों को लॉन्च किया गया था। तो आपके यदि वैश्विक कवरेज को लाना है तो आपके पास कम से कम आपके क्या है, चौबीस उपग्रह होने चाहिए। कितने उपग्रह? चौबीस उपग्रह होने चाहिए। और किसी व्यक्ति का आपके थ्री चित्र देखना है तो आपके पास में कम से कम चार उपग्रह होने चाहिए। कितने उपग्रह होने चाहिए? तो आप कहेंगे चार उपग्रह होने चाहिए। चार उपग्रह आपके इसके अंतर्गत आपका होने चाहिए। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ये आपके संधायक है, टाइपिंग वाले ने संधायक, यहाँ पे आपके क्या है, संधायक आएगा। हमने ऑप्शन क्या लगाया, संधायक है, तो इसको आपके सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। तो इसको आपको क्या रखना है कि ये पूरे भारत यानी ये 1500 वर्ग किलोमीटर, यहाँ पे कितना दे रखा है आपके, आप कहेंगे 5500, तो ये स्टेटमेंट आपका रॉन्ग हो गया, वैश्विक कवरेज वाला आपका रॉन्ग हो गया, क्योंकि आपके इसमें क्या है, आपके 5500 नहीं है, कितना है आपके 1500 वर्ग किलोमीटर है। कितना है भाई आपके 1500 वर्ग किलोमीटर इसके अंतर्गत आता है। तो इसको आपके पहला ऑप्शन ही क्या है, राइट है। ये दोनों स्टेटमेंट आपके रॉन्ग हो गया। तो अब देखो इसकी जानकारी इस डायग्राम के माध्यम से आपके सारी की सारी जानकारी है। इंडियन रीजनल नेविगेशन सैटेलाइट आपका सिस्टम है, इसमें आपके सात उपग्रह लॉन्च किए गए थे। एक बाद में आपके क्या है, एक घड़ी खराब हो गई थी, उस घड़ी को आपके क्या है सही करने के लिए आपके एक आठवां उपग्रह लॉन्च किया गया था। तीन आपके कहाँ पे उपग्रह हैं, तो आप कहेंगे जियो स्टेशनरी के अंतर्गत है, और चार उपग्रह आपके जियो सिंक्रोनाइज यानी आपके भूतुल्यकालिक कक्षा के अंतर्गत है, चार उपग्रह। तो इसके बारे में फिर आपके क्या है, ये आपके कहाँ पे है, इसको लोकेटेड, ये आप कहेंगे छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई के ऊपर। भाई देखो किसी भी चीज को देखना होगा तो आपके क्या है, नीचे की ऊंचाई से देखा जाएगा या ऊपर की ऊंचाई से देखा जाएगा। जितना ज्यादा ऊपर होंगे वहां से आपके क्या कंट्रोल करना आसान होता है। जैसे आपका अफगानिस्तान है, तो अफगानिस्तान क्या है, एक आपका भू राजनीति का क्षेत्र है, हर कोई उसके ऊपर आपके क्या है अधिकार करना चाहता है। उसी प्रकार से आपके पूरे देश को देखने के लिए, पूरे वर्ल्ड को देखने के लिए आपके कितने चाहिए, चौबीस उपग्रह चाहिए। भारत के पास में कितने हैं, सात है। आठवां क्यों? क्योंकि आठवां आपके एक घड़ी खराब हो गई थी, उस घड़ी को ठीक करने के लिए आठवां लॉन्च किया।
तीन आपके किसमें जियो स्टेशनरी के अंतर्गत है, चार किसमें है, आप कहेंगे जियो सिंक्रोनस के अंतर्गत है। आपके चौदह हजार, आपके चौदह सौ बीस करोड़ रुपए का इसके अंतर्गत क्या खर्च आया था, छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पे आपके ये उपग्रह लॉन्च किए गए हैं। अब देखिएगा ये आपके उपग्रह लगे हुए हैं, ये आपके कितने किलोमीटर, तो आप कहेंगे cover India and up to आपके 1500 आपके किलोमीटर बियॉन्ड आपके इट बॉर्डर, हमारे जो बॉर्डर है इससे आपके 1500 वर्ग किलोमीटर दूर, ऑप्शन में दे रखा था 5500 दे रखा था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। आपके एक्यूरेसी क्या है कि आपके 20 मीटर की कोई चीज है ना, उसको आपके आसानी से देख सकता है। तो ये आपके क्या है, एक्यूरेसी बताई हुई है। ओपन टू ऑल यूजर, ये सभी के लिए है, लेकिन आपके कुछ चीजें आपके कौन सी है, स्टैंडर्ड वाली है, वो आपके किसी को नहीं दी जा सकती है। स्टैंडर्ड वाली आपके क्या है, वो चीजें आपके भारतीय सेना के लिए हैं, उसको दिया जा सकता है। तो इसके बारे में आपको क्या करना है, याद करना। इस डायग्राम से सारी चीजें आपके क्या है, क्लियर हो जाएगी। आपके देखो जीपीएस है ना, जीपीएस के अंतर्गत आपके 24 उपग्रह हैं। कितने हैं, 24 उपग्रह, इसलिए वो वैश्विक नेटवर्क है। तो इसको आपको याद रखना है। ये सारी चीजें इसके बारे में दे रखी है कि आपके आईआरएनएस भारतीय अंतरिक्ष इसरो द्वारा विकसित एक स्वतंत्र नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है। दूसरी चीज क्या है कि इसका जो मुख्य उद्देश्य क्या है कि आपके भारत व उसके आसपास के क्षेत्रों में विश्वसनीय आपके पोजीशन, नेविगेशन और समय संबंधी आपकी सेवाएं प्रदान करना है। I N R, I R N S consolidation को आपके नाविक नाम दिया गया है। इसको आपके क्या दिया गया है, आप कहेंगे नाविक नाम दिया गया है, जो आपके आठ उपग्रहों से मिलकर बना है, क्योंकि एक उपग्रह खराब हो गया तो नया छोटा आठ हो गए भाई। ये आपके दो प्रकार की सेवाएं देता है। एक आपके मानक स्थिति निर्धारक सेवाएं हैं, यानी आपके स्टैंडर्ड पोजीशनिंग सर्विस है, ये सभी आम लोग इसका क्या कर सकते हैं, स्टैंडर्ड वाली का उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा आपके क्या प्रतिबंधित सेवाएं, आपके आप कहेंगे प्रतिबंध सेवाएं आपके क्या इनक्रिप्टेड आपके कूटबद्ध सेवाएं होती है, जो कि आपके अधिकृत उपभोगकर्ता भी आपके क्या है यूज कर सकते हैं। अमेरिका का जीपीएस है, उसमें आपके 24 सैटेलाइट लगे हुए हैं। इसके विपरीत आपके नाविक के अंतर्गत आपके क्या है आठ उपग्रह लगे हुए हैं। कितने उपग्रह, आठ लगे हुए हैं। आपका इसका क्षेत्राधिकार भारत व उसके आसपास के क्षेत्रों की आपके 1500 वर्ग किलोमीटर तक आपका फैला हुआ है। अधिक उपग्रहों वाली नेविगेशन प्रणालियों में अधिक सटीक जानकारी प्रदान करती है, हालाँकि जीपीएस की तुलना में आपके जो कि 20-30 मीटर की स्थिति की सटीकता प्रदान करता है। नाविक आपके 20 मीटर की सटीकता प्रदान कर सकता है। आपके क्या है, क्योंकि अमेरिका का जीपीएस एक क्या है, वैश्विक नेश आपके नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है, और भारत का आपका नाविक है वो आपके कौन सा है, क्षेत्रीय नेविगेशन सिस्टम है। कौन सा है, क्षेत्रीय नेविगेशन सिस्टम है। इसका उपयोग कहाँ पे किया जा सकता है, आप कहेंगे स्थलीय, हवाई, नौ, आपके समुद्री नौ नौ संचालन है, इसके अंतर्गत किया जा सकता है। और दूसरा आपके आपदा प्रबंधन में है, वाहन पर नजर रखना, मोबाइल फोन के साथ आपका समाकलन, आपके कहाँ पे चल रहे हैं आपको पता चल जाता है ना गूगल बाबा से, आपके गूगल मैप से यथार्थ समय कहाँ पे है, मानचित्रण आपका बता सकते हैं। यात्रियों और पथिकों के लिए क्या है, स्थलीय नौ संचालन, आप किधर जा रहे हैं, उत्तर की तरफ जा रहे हैं, कहाँ पे जा रहे हैं, वो सारी चीजें इसके माध्यम से देख सकते हैं।
ड्राइवरों के लिए आपके दृश्य और आवागमन नौ संचालन। अमेरिका का आपका जीपीएस है, किसका है? अमेरिका का आपका जीपीएस है, जिसका फुल फॉर्म क्या है? ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम है जीपीएस। और आपका रूस का कौन सा है? तो आप कहेंगे रूस का आपका ग्लोनास है। रूस का कौन सा है? तो आप कहेंगे ग्लोनास है। चीन का कौन सा है? तो आप कहेंगे बाइडू है। कौन सा है? चीन का आपके बाइडू है। और गैलीलियो किसका है? तो आप कहेंगे गैलीलियो आपके यूरोपीय संघ का है। गैलीलियो किसका है? आपके यूरोपीय संघ का। तो आपके ग्लोनास रूस का है, यूरोपीय संघ का गैलीलियो है, चीन का आपका बाइडू है, जीपीएस आपके अमेरिका का है। किसका है? आप कहेंगे अमेरिका का आपके क्या है? जीपीएस है। तो इनको भी आपसे मिलान वाला प्रश्न पूछा जा सकता है। कौन सा मिलान वाला प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है? अब इसके बारे में देखिएगा, भारत के उपग्रह प्रक्षेपण वाहनों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पे आपको क्या करना है? विचार करना है। पहला क्या है कि आपके पीएसएलवी, कौन सा आपके पहला पहला क्वेश्चन क्या है कि आपका जो पीएसएलवी है इसके बारे में बताना है कि पीएसएलवी आपके पृथ्वी संसाधनों की निगरानी के लिए उपयोगी इस उपग्रहों को लॉन्च करते हैं, जबकि आपका जीएसएलवी है मुख्य रूप से आपके संचार उपग्रह उपग्रहों को लॉन्च करने के लिए डिजाइन किया गया है। दूसरा है कि पीएसएलवी द्वारा प्रक्षेपित उपग्रह पृथ्वी पर किसी विशेष स्थान से देखने पर आकाश में उसी स्थायी रूप से आपके स्तर दिखाई देते हैं। तो ऐसा तो नहीं है पीएसएलवी द्वारा स्तर रूप से दिखाई देते हैं। तो ये दूसरा स्टेटमेंट तो आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया है। तो दो यहाँ पे है और दो यहाँ पे, इसको हटा दीजिए। तीसरा क्या है कि जीएसएलवी एम के थ्री एक चार चरणों वाला प्रक्षेपण यान है, नहीं तीन चरणों वाला है। तो इसके अंतर्गत आपको याद रखना है कि तीसरा स्टेटमेंट भी आपका रॉन्ग है, इसको आपका स्टेटमेंट इज वन राइट। तो एक ही स्टेटमेंट आपका राइट है कि आपके पृथ्वी के संसाधन है उसकी निगरानी करने के लिए आपका पीएसएलवी को हमने डिजाइन किया था, उसी प्रकार से आपके संचार उपग्रहों को लॉन्च करने के लिए किसको लॉन्च किया, तो आप कहेंगे जीएसएलवी रॉकेट को आपके लॉन्च किया गया था। तो याद रखिएगा इसके बारे में। जीएसएलवी द्वारा जीटीओ में स्थापित उपग्रह को कक्षा उन्नयन के पश्चात आपके 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई वाली भूतुल्यकाली पृथ्वी कक्षा में स्थापित कर दिया जाता है। इस कक्षा में आकाश में एक स्थिति स्टार प्रतीत होती है, यानी आपके स्थायी प्रतीत होती है। जीएसएलवी एम के थ्री तेरह चरणीय आपके क्या है, आप कहेंगे तीन चरणीय, चार चरणीय नहीं है, तेरह नहीं तीन चरणीय आपके क्या है, प्रक्षेपण यान है। तो आपके तीन चरणीय आपके प्रक्षेपण यान है। इसके बारे में ये आपके अंतर बताया हुआ है, इसको देख लेना है। विकसित लेजर इंटरफेरोमीटर स्पेस एंटीना परियोजना का उद्देश्य क्या है? आपके क्या है, विकसित लेजर इंटरफेरोमीटर स्पेस एंटीना है, इसका आपका उद्देश्य क्या है? तो इस तैंतालीस नंबर का क्वेश्चन का आपके क्या है, न्यूट्रिनो का पता लगाना। दूसरा है कि आपके गुरुत्वाकर्षण तरंगों का क्या है पता लगाना, किसका, आप कहेंगे गुरुत्वाकर्षण तरंगे हैं, इसका पता लगाना। तीसरा आपके क्या है कि मिसाइल रक्षा प्रणाली की प्रभावशीलता का पता लगाना। चौथा, हमारी जो संचार प्रणालियों पर सौर ज्वालाओं का जो प्रभाव है उसका आपके क्या है इफेक्ट बताना, क्या है सौर ज्वालाओं का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि आपके जो गुरुत्वाकर्षण तरंगे हैं उसका आपका पता लगाने के लिए आपके क्या है, आप कहेंगे विकसित आपका लेजर इंटरफेरोमीटर आपके स्पेस एंटीना को लॉन्च किया गया गुरुत्वाकर्षण के बारे में। तो आप कहेंगे इवोल्ड लैंड आपके लेजर इंटरफेरोमीटर स्पेस एंटीना ई एक मिशन है जिसका नेतृत्व आपके यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी कर रही है। कौन सी? यूरोपीय आपके अंतरिक्ष एजेंसी इसका नेतृत्व कर रही है। इस परियोजना का उद्देश्य आपके गुरुत्वाकर्षण तरंगों का क्या लगाना, पता लगाना, उसकी आपके सटीकता से माप करना, उसकी आपके सटीकता से क्या करना है, माप करना है, इसको याद रखिएगा। निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। किसको आपको विचार करना है कि इसरो द्वारा लॉन्च किया गया आपका मंगलयान है, मार्स ऑर्बिटर मिशन भी कहा जाता है। तो पहला स्टेटमेंट इज राइट. भारत संयुक्त राज्य अमेरिका के बाद मंगल ग्रह की कक्षा में स्थापित होने वाला आपका दूसरा देश बन गया है, तो स्टेटमेंट इज रॉन्ग. भारत अपने पहले ही प्रयास में अंतरिक्ष यान मंगलयान को कक्षा में स्थापित करने में सफल होने वाला एकमात्र देश बन गया, स्टेटमेंट इज राइट. तो आपके एक और तीन स्टेटमेंट है, वो आंसर इसका क्या हो जाएगा, आपके ठीक हो जाएगा। एक और तीन स्टेटमेंट वाला इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे ठीक हो जाएगा, क्योंकि भारत से पहले आपके किसने, आप कहेंगे चाइना ने भेज दिया था, यूएसए ने भेज दिया था, रूस ने भेज दिया, तो तीन थे। और भारत आपका कौन सा बना था, दूसरा नहीं चौथा देश बना था, मंगल ग्रह के ऊपर पहुंचने वाला चौथा देश बना, लेकिन आपके पहले ही प्रयास के अंतर्गत भारत पहला देश बना था। मार्स ऑर्बिटर मिशन 450 करोड़ की लागत आपके P S L V C fifty five के द्वारा भेजा गया था। इसे आपके मार्स ऑर्बिटर मिशन भी कहा जाता है। पहले प्रयास में आपके सफलतापूर्ण इसको क्या है, पहुंचा दिया गया, क्या है, पहुंचा दिया गया है। भारत ने आपके रोश, रूस का आपके कौन सा है, रोश आपके रोशमोस के द्वारा भेजा गया था, आपके नासा ने भी भेजा था, अंतरिक्ष एजेंसी और चीन के द्वारा भारत को क्या कहा गया, आप कहेंगे प्राइड ऑफ एशिया कहा है। जब हमने इसको भेजा था तो आपके प्राइड ऑफ एशिया का है। और आपके देश कौन सा है, तो आप कहेंगे चौथा देश बना था भेजने वाला। तो किस किस ने भेजा था आपके, आप कहेंगे भारत ने भेज दिया था। भारत से पहले यूरोपीय स्पेस एजेंसी ने भेजा था, आपके यूएसए ने भेजा था, रूस ने भेजा था, और चौथा आपके देश कौन सा बन गया है, तो आप कहेंगे चौथा देश आपके बन गया है, चौथा देश आपके यू, आपके इंडिया बना है। और चीन, चीन अभी तक इस पे कोशिश कर रहा है, इसको प्राइड ऑफ एशिया कहा है चाइना ने।
निम्नलिखित में से किस गतिविधि में भारतीय रिमोट सेंसिंग उपग्रहों का उपयोग किया जा सकता है? क्या आपके फसल उत्पादकता का आकलन करने में, भूजल संसाधनों का पता लगाने में, खनिज अन्वेषण में, दूरसंचार में, यातायात आपके कौन सा यातायात का अध्ययन करने के अंतर्गत, किसका? यातायात का। तो आपके देखो सैटेलाइट सिस्टम है, रिमोट सैटेलाइट सिस्टम है, तो आपके सारे के सारे इसके आंसर हो जाएंगे कि भाई इनका क्या किया जा सकता है, इनका आपके आंकलन किया जा सकता है। तो इसको याद रखिएगा 45 नंबर क्वेश्चन के बारे में कि आपके क्या है, फसल उत्पादन का आंकलन ये कर सकती है, दूसरा आपके भूजल संसाधनों का पता लगा सकती है, खनिज अन्वेषण कर सकती है, दूरसंचार टेलीकॉम के अंतर्गत ये काम कर सकती है, यातायात का आपके ट्रैफिक आपके स्टडी भी इसके द्वारा की जा सकती है। तो आपके पांचों के ऑप्शन क्या है, ठीक है। क्या है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र आपके अहमदाबाद के अंतर्गत है क्या? तो आप कहेंगे अहमदाबाद में है, तो ये तो सुमेलित ठीक है। आपके राष्ट्रीय दूर संवेदन केंद्र कहाँ पे है? तो आप कहेंगे ये हैदराबाद में है राष्ट्रीय वाला, तो ये भी स्टेटमेंट आपके क्या है, ठीक है। तीसरा आपके विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र आपके कहाँ पे, त्रिवेंद्रम केरल में है क्या? ये भी आपका स्टेटमेंट क्या है आपके, ठीक है। चौथा क्या है, inter university centre for astronomy and astrophysics, inter university centre for astronomy and astrophysics ये आपके नई दिल्ली में नहीं है, ये आपके कहाँ पे, नई दिल्ली में नहीं है, कहाँ पे है, पुणे के अंतर्गत है। कहाँ पे भाई, पुणे के अंतर्गत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा। कौन सा आंसर हो जाएगा, तो आप कहेंगे डी हो जाएगा। तो इसके बारे में देखिएगा सारी चीजें आपके। देखो विक्रम साराभाई आपके त्रिवेंद्रम केरल में है, यू एस आर राव उपग्रह आपके केंद्र कहाँ पे है, आप कहेंगे इनको याद कर लेना भाई सारी चीजों को। You are, you are Rao उपग्रह केंद्र आपके बेंगलोर में है, राष्ट्रीय सुदूर संवेदन आपके हैदराबाद में है, भारतीय सुदूर संवेदन आपके देहरादून के अंतर्गत है, इंटर यूनिवर्सिटी एक्सीलेटर सेंटर आपके कहाँ पे, नई दिल्ली में है, inter university centre for astronomy and astrophysics आपके कहाँ पे है, आप कहेंगे पुणे के अंतर्गत है। एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोफिजिक्स आपके कहाँ पे है, पुणे के अंतर्गत है। एस्ट्रोनॉमी एंड एस्ट्रोफिजिक्स आपके पुणे में है। आपके एक्सीलेटर सेंटर आपके कहाँ पे, नई दिल्ली के अंतर्गत है। और भारतीय सुदूर संवेदन संस्थान आपके कहाँ पे है, तो देहरादून में है। राष्ट्रीय आपके कहाँ पे है, हैदराबाद में। यूएसआर राव बेंगलोर के अंतर्गत, त्रिवेंद्र में आपके विक्रम साराभाई केंद्र है। कौन सा, आप कहेंगे विक्रम साराभाई केंद्र है, इसको आपको याद रखना है। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान के आपके जनक कौन से हैं? तो आप इसका आंसर क्या दे देंगे कि डॉक्टर विक्रम अंबालाल आपके साराभाई है, तो इसका आंसर हो जाएगा विक्रम साराभाई आपके क्या है, भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान के आपके जनक है। तो इसके बारे में आपको चीजें ध्यान होनी चाहिए, क्योंकि कभी-कभी इजी क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। आप कहेंगे भारतीय अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का कार्यक्रम 1969 के अंतर्गत भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना के साथ हुआ। किसके स्थापना के साथ हुआ? इसको दिशा देने के वाले कौन थे? तो आप कहेंगे विक्रम साराभाई थे। कौन थे भाई? विक्रम साराभाई थे, इनको याद रखिएगा।
आपके चंद्रयान, आप कहेंगे चंद्रयान टू अंतरिक्ष यान को प्रक्षेपित करने के लिए इसरो द्वारा किस जियो सिंक्रोनाइज को, इसरो के द्वारा आपके कौन सा जियो सिंक्रोनाइज है, उपग्रह प्रक्षेपण यान है, इसका आपका उप, उपयोग किया गया था। कौन सा आपके आपके चंद्रयान टू के लिए। तो आपके G S L V M three M M one, G S L V M two M two, आपके G S L V M four M G S L V M K four M eight, G S L V M K five M four. तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? इसका आंसर आपका ए हो जाएगा कि जी एस एल वी आपके एम थ्री एम वन के द्वारा। फिर आपका Chandrayaan Chandrayaan three L V M three M four इसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो इसको आपके याद रखना है, चंद्रयान को आपको याद में रखना है। आपके क्या आ जाएगा, चंद्रयान टू था, इसको आपके लॉन्च किया गया था आपके 22 जुलाई को, तो आपके एम एम के थ्री एम वन के द्वारा 22 जुलाई 2019 को आपके चंद्रयान टू अंतरिक्ष यान को भूतुल्यकाली उपग्रह सैटेलाइट सिस्टम मार्क थ्री से सफलतापूर्ण आपके प्रक्षेपित किया गया है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ब्रह्मोस मिसाइल के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा स्टेटमेंट आपके रॉन्ग है? इसके बारे में बताना है कि स्टेटमेंट सही नहीं है, ये कौन सा है? क्या ये एक सुपर आपके सुपरसोनिक आपके क्रूज मिसाइल है, ये सुपरसोनिक आपके बैलिस्टिक मिसाइल है, ये भारत में रूस के सहयोग से बनी है, उपरोक्त में से सभी सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपके, ये आपके क्या है, सुपरसोनिक आपके बैलिस्टिक मिसाइल है। क्या है आपके, आप कहेंगे ये सुपरसोनिक आपका जो बैलिस्टिक मिसाइल है, ये स्टेटमेंट इसका क्या हो गया आपके रॉन्ग हो गया है। तो भारत और रूस का है ब्रह्मोस मिसाइल है आपके मारक क्षमता 290 किलोमीटर। क्यों रखी 290 किलोमीटर? क्योंकि एमटीसीआर, एक आपका एमटीसीआर है समझौता होता है, इसके अंतर्गत आपके क्या है, यदि शामिल नहीं होता है तो उस देश को आपके 300 किलोमीटर से अधिक की आपके मारक क्षमता की मिसाइल बनाने की अनुमति नहीं होती है। लेकिन भारत इसके अंतर्गत आपके क्या है, आप कहेंगे भारत इसके अंतर्गत 2016 के अंतर्गत M T C, M T, M T C R समझौते के अंतर्गत शामिल हो गया। अब भारत आपके 300 किलोमीटर से अधिक की आपके मिसाइलें बना सकता है। तो ब्रह्मोस आपके क्या है, आपके उच्च गति के साथ विश्व की सबसे तेज आपके क्या है, क्रूज मिसाइल है। कौन सी है? क्रूज मिसाइल है। भारत की आपके ब्रह्मपुत्र नदी, रूस की आपकी मोस्कवा नदी है, इसके नाम के ऊपर आपके इसका क्या रखा गया है, आप कहेंगे नाम रखा गया है। ये दो चरणों वाली है। कौन सी है? दो चरणों वाली। पहले चरण में आपके ठोस है ईंधन और दूसरे के अंतर्गत आपका तरल है, तरल रैमजेट इंजन मिसाइल है। ये आपके मल्टीफॉर्म मिसाइल है जिसको आपके स्थल से लॉन्च किया जा सकता है, वायु से किया जा सकता है, समुद्र में किया जा सकता है। ये आपके भूलो और आपके क्या है, दागो और भूल जाओ, इसके ऊपर फायर एंड फॉरगेट के ऊपर आपके क्या करती है, आप कहेंगे काम करती है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इसके बारे में आपको क्या करना है, याद करना है भाई।
निर्भय भारत का एक निर्भय है, ये आपके भारत का एक क्रूज मिसाइल है। कैसा क्रूज मिसाइल है? क्या आपके सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, सबसोनिक है, हाइपरसोनिक है या सोनिक है? तो आपका सबसोनिक आपके क्या है? आप कहेंगे सबसोनिक क्रूज मिसाइल है। कौन सा मिसाइल है? निर्भय आपका सबसोनिक आपका क्रूज मिसाइल है। तो आपके देखिएगा, निर्भय अर्थात बिना भय एक लंबी दूरी की सबसोनिक क्रूज मिसाइल है। निर्भय आपके सबसोनिक क्रूज मिसाइल है। इसे भारत में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के द्वारा आपके क्या है, विकसित किया गया, डीआरडीओ के द्वारा। ये आपके सबसोनिक है, इसकी लंबाई छः मीटर है, व्यास आपकी 0.5 मीटर है। आपके वजन कितना ले जा सकती है तो आप कहेंगे 1500 से 1600 केजी का इसका पेलोड आपके क्या है, वजन का लॉन्च साढ़े चार सौ के जी है, इसको याद रखिएगा। फिर आपके क्या है, इंटीग्रेटेड, आपके क्या इंटीग्रेटेड गाइडेड मिसाइल आपका डेवलपमेंट प्रोग्राम है। इसको आपके लॉन्च कब किया गया था, गठन कब किया गया था, तो आप कहेंगे 1983 के अंतर्गत किया गया था। इसमें आपके पांच मिसाइलें बनानी थी, एक आपके पृथ्वी मिसाइल थी, दूसरी आपके कौन सी थी, आप कहेंगे अग्नि मिसाइल। कौन सी मिसाइल? अग्नि मिसाइल। तीसरी मिसाइल आपके कौन सी है, तो त्रिशूल मिसाइल है। कौन सी मिसाइल है, आप कहेंगे त्रिशूल है। चौथी मिसाइल आपके कौन सी है, आकाश मिसाइल है। कौन सी भाई? आकाश। और पांचवी कौन सी बनाई जा रही है, तो आप कहेंगे नाग। नाग ये आपके कौन सी है, तो आप कहेंगे सतह से सतह, सतह से सतह, सरफेस टू सरफेस आपके, ये भी आपके सरफेस टू सरफेस है, ये आपके सरफेस टू एयर है, और ये भी आपके सरफेस टू एयर है, कौन सी आकाश वाली। और ये आपके कौन सी है, नाग, आप कहेंगे एंटी टेक, आप कहेंगे टेक टैंक प्रतिरोधी मिसाइल है, आप कहेंगे टैंक प्रतिरोधी आपके कौन सी है, तो आप कहेंगे टैंक प्रतिरोधी मिसाइल है। इसके बारे में आपको सारी चीजें आपको याद होनी चाहिए कि पृथ्वी आपके सतह से सतह, अग्नि आपके आपके सरफेस टू सरफेस, आपके त्रिशूल आपके सरफेस टू एयर है, आकाश आपके सरफेस टू एयर है, और नाग आपके क्या है, टैंक प्रतिरोधी मिसाइल है। इसका नाग का आपका हेलीकॉप्टर वाला वर्जन है, हेलीकॉप्टर वाले वर्जन को क्या कहा जाता है, तो आप कहेंगे हेलिना कहा जाता है। क्या कहा जाता है, आपके हेलिना कहा जाता है। और इसको आपके जनवरी 2008 के अंतर्गत आपके इसका समापन कर दिया गया, सफल समापन हो गया। जनवरी 2008 के अंतर्गत सफल समापन किया गया है, इसको याद रखना है आपको, सफल समापन कर दिया गया है, तो इसको याद रखिएगा। तो integrated guided missile development programme 1983 अब एपीजे अब्दुल कलाम जनवरी 8 में समापन हो गया है। आपके मिसाइल प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में आपके आत्मनिर्भरता को हासिल करना था, इसमें डीआरडीओ के द्वारा ये विकसित की गई थी। पांच मिसाइलें हैं। अब ये पांच मिसाइलें आपके कौन कौन सी है, इसको देखिएगा। सरफेस टू सरफेस आपके अग्नि है, सरफेस टू सरफेस आपके कौन सी पृथ्वी है, सरफेस टू आपके एयर आपके त्रिशूल है, सरफेस टू आपके एयर कौन सी आकाश है, आपके नाग कौन सा है, तो आप कहेंगे टैंक रोधी आपके निर्देशित मिसाइल है, टैंक रोधी आपके निर्देशित मिसाइल है। तो इसके बारे में आपको क्या करना है, याद करना है।
देखो आदित्य एल वन ये अभी हाल ही में आपके चर्चा में रहा है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। आप कहेंगे आदित्य एल वन क्या है, इसका प्रक्षेपण यान P S L V C fifty seven rocket का उपयोग किया गया था। भारत का प्रथम सौर मिशन है। ये सूर्य पृथ्वी प्रणाली के लैग्रेंजियन बिंदु टू के चारों ओर एक प्रजा आपके प्रभा मंडल, प्रजामंडल नहीं है, प्रभा मंडल कक्षा में स्थापित किया गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, इसका आंसर आपके एक दो तीन, तीनों के तीनों स्टेटमेंट आपके क्या है, आप कहेंगे तीनों के तीनों स्टेटमेंट आपके राइट है, तो इसको याद रखिएगा। आदित्य एल वन भारत का प्रथम सौर मिशन, सौर मिशन है। P S L V C fifty seven के द्वारा प्रक्षेपित किया गया। तीसरा चीज आपके 2 सितंबर 2023 को कब लॉन्च किया गया, आप कहेंगे 2 सितंबर आपके 2023 को लॉन्च किया गया था। ये आपका क्या है, सूर्य है, और ये आपकी क्या है, पृथ्वी है। इन दोनों के मध्य जो आपका गुरुत्वाकर्षण बल होता है, इन दोनों का अपना अपना बल है। ये आपके कोई सूर्य के ऊपर जाके नहीं जाएगा, क्योंकि सूर्य का कितना प्रकाश आ रहा है तो यहाँ पे नहीं जाएगा। इन दोनों के सूर्य और पृथ्वी के बीच में आपका जो लैग्रेंजियन पॉइंट है आपका वन, एल वन, यहाँ पे लॉन्च किया गया है। कहाँ पे लॉन्च किया गया है, तो उसका आपके क्या है प्रश्न में स्टेटमेंट क्या था, इसमें तीनों स्टेटमेंट राइट नहीं है, ये स्टेटमेंट रॉन्ग है आपका। एल आपके बिंदु टू है, इस पे लॉन्च नहीं किया गया है, तो आपके कौन सा स्टेटमेंट हो जाएगा, एक और दो, इसका बी आंसर सही होगा। कौन सा आंसर होगा, आप कहेंगे बी होगा, क्योंकि आपके एल टू के ऊपर नहीं किया गया है। इसको कहाँ पे किया गया है, आप कहेंगे एल वन के अंतर्गत। ये देखो आदित्य एल वन शब्द है, पीछे आपके क्या है, आप कहेंगे आदित्य एल वन है, वहां पे लॉन्च किया गया है, तो आप कहेंगे लॉन्गेरिजियन पॉइंट एल वन पे लॉन्च किया गया है, तो इसको याद रखना। तो वहां पे आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका एक और दो स्टेटमेंट राइट है। ये आपके लंगेरजियन पॉइंट आपके एल वन के ऊपर लॉन्च किया गया है। कहाँ पे? एल वन के ऊपर लॉन्च किया गया है, तो इसको आपको ध्यान रखना है। आपके क्या है, मछुआरों की, मछुआरों की सुरक्षा के लिए नभ मित्र उपकरण किस संगठन ने आपके विकसित किया है? आपके मछुआरों की सुरक्षा के लिए आपका जो नभ मित्र, आपके नभ मित्र उपकरण किस संगठन ने विकसित किया है? तो आप कहेंगे इसरो के द्वारा ये आपके विकसित किया गया। किसके द्वारा? आपका 53 का आंसर क्या हो जाएगा कि इसरो के द्वारा आपके मछुआरों हैं, इन मछुआरों की आपके सुरक्षा के लिए आपके नभ मित्र उपकरण है वो लॉन्च किया गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये हाल ही में लॉन्च किया है, तो याद रखना आपके इसरो को कि इसरो के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है नभ मित्र को, एक उपकरण है मछुआरों की सुरक्षा करेगा। आपके लूना, लूना आपके 25 मिशन का संबंध है, ये लूना है 25 इस मिशन का संबंध है। तो ये लूना कहाँ का है? यूएसए का है, चाइना का, जापान का, रूस का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आपके रूस का है। तो आप कहेंगे लूना 25। रूस ने बोला कुछ कीर्तिमान स्थापित कर लेते हैं चंद्रमा के ऊपर, आपका जो दक्षिण ध्रुव है वहां पे हम सबसे पहले पहुंच जाएं। तो रूस का है ये, आप कहेंगे रूस का है। दूसरा आपके क्या है कि ये जो लूना 25 है ये दक्षिण, दक्षिण ध्रुव कौन सा, चंद्रमा का दक्षिण ध्रुव चंद्रमा पर लॉन्च करने के लिए डिजाइन किया, कक्षा में स्थापित नहीं हो सका, कक्षा में स्थापित नहीं हो सका, असफल। फिर हमने क्या कर दिया, चंद्रयान, कौन सा आपके चंद्रयान 3, भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर, पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला प्रथम देश बन गया।
कौन सा देश बन गया है? आप कहेंगे प्रथम देश भारत बन गया है चंद्रमा के ऊपर। आपके चंद्रमा का जो दक्षिण ध्रुव है वहां पे आपके सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला कौन सा देश बन गया है? तो आप इसको याद रखिएगा कि सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला आपका प्रथम देश बन गया है। तो याद रखना लूना था तो लूना आपके क्या फेल हो गया इनका, रूस का था लूना, तो लूना आपके फेल हो गया है। तो इस प्रकार से हमने आपके रक्षा प्रौद्योगिकी और अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी से संबंधित आपके आपके 54 क्वेश्चन थे, इनका डिस्कशन किया, इसकी क्या व्याख्या थी उसके बारे में जाना। इन प्रश्नों में से आपके करंट अफेयर्स के प्रश्न थोड़े ज़्यादा थे, यहाँ से जो क्वेश्चन बनते हैं उसी पैटर्न के ऊपर हमने rpsc के पैटर्न के आधारित पिछले पाँच छः साल के आपके जो पेपर थे उसका एनालिसिस करके ऐसे ही प्रश्न बनाए हैं। तो आपके जो साइंस टेक के अंतर्गत और भी प्रश्न हैं वो हम डिस्कशन करेंगे आगे दूसरी जगह। आपका कौन सा है कि जैसे आपकी रक्षा हो गया और अंतरिक्ष हो गया है, तो आपके नैनोटेक से संबंधित प्रश्नों का डिस्कशन करेंगे। बायोटेक है वहां से आपके क्या है प्रश्नों का डिस्कशन करेंगे। तो इन प्रश्नों को आप जरूर देखिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को क्या सब्सक्राइब करना है। और इन प्रश्नों की जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, जो कि हम इसी, इसी के नीचे आपको लिंक दे दिया जाएगा। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।